हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप बढ़िया होंगे। दोस्तों, टाइटल और थंबनेल से आपको पता तो चल गया होगा कि आज हम इस वीडियो में एक बहुत ही हाई डिमांडेड बुक की समरी लेकर आए हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस book summary को शुरू करने से पहले हमें आपसे बहुत कुछ बातें हैं जो आपको बतानी है। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको लगता है कि हम इस चैनल के थ्रू वैल्यूएबल कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं, सो प्लीज आप हमें सपोर्ट करिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में आपको payment link मिल जाएगी, जहां पर आप हमें आपसे जितना हो सके उतना आप पेमेंट करके हमें सपोर्ट कर सकते हो, ताकि हम आपके लिए ऐसे ही वैल्यूएबल कंटेंट लाते रहे। दोस्तों, हम आपको बता दें कि हमें सिर्फ एक सिंगल ऑडियो बुक को बनाने में लगभग दस हजार रुपए का इन्वेस्टमेंट लगता है, क्योंकि आप जो ये आवाज सुन रहे हो ये एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की आवाज है। दोस्तों, मेरा नाम है अनिका ठाकुर और आप इस book summary को सुन रहे हैं HindiMindBytes YouTube channel पर, जिसके ओनर है सचिन ठाकुर। दोस्तों, हमें आपके लिए मुफ्त में सिर्फ एक ऑडियो बुक को बनाने में काफी पैसा लगता है और हम आपके लिए ये मुफ्त में लाते हैं। लेकिन दोस्तों, ये सब हम ज्यादा समय तक नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमें हमारे सॉफ्टवेयर को चलने के लिए काफी पैसों की जरूरत है और अगर ही हमें सपोर्ट नहीं करेंगे तो फिर हम आपके लिए ऐसे ही वैल्यूएबल कंटेंट कैसे लाएंगे। सो प्लीज दोस्तों, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, या तो आप हमें डायरेक्टली पेमेंट करके सपोर्ट कर सकते हो या फिर हमारे इस चैनल को मेंबरशिप, जो प्रीमियम लेवल मेंबरशिप है, उसे ज्वाइन करके भी हमें सपोर्ट कर सकते हो। और है दोस्तों, आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप हमारी ऑडियो बुक्स की पूरे एपिसोड चाहते हो तो आपको प्रीमियम लेवल मेंबरशिप ही ज्वाइन करना होगा। आप हमारी बेसिक लेवल या फिर एडवांस लेवल मेंबरशिप ज्वाइन करोगे तो उसमें आपको ऑडियो बुक्स का एक्सेस नहीं मिलेगा। सो अगर आपको फुल ऑडियो बुक का एक्सेस चाहिए तो आपको हमारी प्रीमियम प्लान ही ज्वाइन करना है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज की book summary को। Welcome to another insightful episode of HindiMindBytes. आज हम एक ऐसी किताब की बात करेंगे जो हमें अपराधियों के मन की गहराइयों में ले जाती है। ये किताब सिर्फ क्राइम के बारे में नहीं है, बल्कि उन मानसिकता को उजागर करती है जो इंसान को अपराध की तरफ ले जाती है। किताब का नाम है Inside the Criminal Mind और इसे लिखा है Stanton Samenow ने। Chapter one, the roots of criminal thinking, introduction to criminal thinking. Stanton Samenow अपनी किताब Inside the Criminal Mind के पहले अध्याय में हमें बताने की कोशिश करते हैं कि अपराध का जन्म कहाँ से होता है। वो इस अध्याय में इस विचार को पूरी तरह से खारिज करते हैं कि अपराध सिर्फ बाहरी परिस्थितियों या बुरी संगति का परिणाम होता है। Samenow का मानना है कि अपराध का बीज बहुत पहले बचपन में ही बोया जाता है और यह बीज है अपराधी की सोच, उसकी मानसिकता। The criminal mindset begins early. Samenow बताते हैं कि अपराधी की सोच बचपन से ही विकसित होने लगती है। ये बच्चे अक्सर नियमों को तोड़ने, अपने साथियों को धोखा देने और बिना किसी पछतावे के झूठ बोलने में माहिर होते हैं। उनका ये व्यवहार समय के साथ और अधिक गंभीर रूप ले लेता है। Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि ये बच्चे सिर्फ बाहरी परिस्थितियों का शिकार नहीं होते, बल्कि उनकी मानसिकता ही ऐसी होती है जो उन्हें गलत रास्ते पर ले जाती है। ईगोसेंट्रिक थिंकिंग। Samenow इस अध्याय में एक बहुत महत्वपूर्ण बिंदु पर चर्चा करते हैं जिसे वो ईगोसेंट्रिक थिंकिंग कहते हैं। इसका मतलब है कि अपराधी हमेशा अपने बारे में ही सोचता है। उसका हर निर्णय, हर कदम सिर्फ और सिर्फ उसके अपने फायदे के लिए होता है। इस तरह की सोच में दूसरे लोगों की भावनाएं, जरूरतें और अधिकार मायने नहीं रखते। वो अपने आप को दुनिया का केंद्र मानते हैं और उन्हें लगता है कि उनके हर काम को सही ठहराया जा सकता है, चाहे वो कितना भी गलत क्यों न हो। यही सोच उन्हें इस कदर आत्मकेंद्रित बना देती है कि वो अपने फायदे के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। लैक ऑफ एम्पैथी। Samenow इस बात पर भी जोर देते हैं कि अपराधियों में एम्पैथी की कमी होती है, यानी उन्हें दूसरों के दर्द, तकलीफ या भावनाओं की कोई परवाह नहीं होती। जब वो किसी को चोट पहुंचाते हैं तो उन्हें उस इंसान के दर्द का एहसास नहीं होता, बल्कि वो सिर्फ अपने फायदे पर ध्यान देते हैं। उदाहरण के तौर पर अगर एक अपराधी किसी का पैसा चोरी करता है तो उसे इस बात की परवाह नहीं होती कि उस इंसान पर इसका क्या असर होगा। वो सिर्फ इस बात पर खुश होता है कि उसने अपना काम कर लिया और उसे वो मिल गया जो वो चाहता था। The desire for power and control. इस अध्याय में Samenow एक और महत्वपूर्ण पहलू की चर्चा करते हैं, जो है अपराधियों की पावर और कंट्रोल की इच्छा। अपराधी अक्सर दूसरों पर अपना दबदबा बनाने और उन्हें अपने नियंत्रण में रखने का प्रयास करते हैं। वो अपने आसपास के लोगों को बस एक मोहरे के रूप में देखते हैं जिन्हें वो अपनी इच्छा के अनुसार चला सकते हैं। ये इच्छा इतनी मजबूत होती है कि वो अपने लक्ष्यों को पाने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं, चाहे वो हिंसा हो, धोखा हो या कोई और तरीका। उनके लिए पावर और कंट्रोल ही सब कुछ है। कंक्लूजन। Samenow इस अध्याय के अंत में इस बात को स्पष्ट करते हैं कि अपराध सिर्फ एक बाहरी प्रतिक्रिया नहीं ही है, बल्कि यह एक गहरी सोच और मानसिकता का परिणाम है। ये मानसिकता बचपन से ही विकसित होती है और समय के साथ यह और मजबूत होती जाती है। अपराधियों की सोच को समझने के लिए हमें उनकी इस मानसिकता को समझना होगा। यह अध्याय हमें यह सोचने पर मजबूर करता है कि अगर हमें अपराध को रोकना है तो हमें इस सोच के जड़ों तक पहुंचना होगा। सिर्फ सतह पर उपाय करने से कुछ नहीं होगा, हमें इस मानसिकता को बदलने के प्रयास करने होंगे। यह अध्याय अपराधियों की मानसिकता के बुनियादी तत्वों को उजागर करता है और यह बताता है कि अपराध सिर्फ एक बाहरी कृत्य नहीं, बल्कि एक गहरी मानसिकता का नतीजा है। अगर हम सच में समाज को अपराध मुक्त बनाना चाहते हैं तो हमें इस मानसिकता को समझने और बदलने के प्रयास करने होंगे। Chapter two, the criminals justifications Introduction to criminal justifications inside the criminal mind के दूसरे अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों की उस मानसिकता को गहराई से समझाते हैं जिससे वे अपने अपराधों को सही ठहराते हैं। इस अध्याय का मुख्य विषय है कि कैसे अपराधी अपने गलत कामों के लिए तर्क और बहाने ढूंढते हैं। यह अध्याय इस बात को उजागर करता है कि अपराधी अपने कामों के लिए खुद को दोषी नहीं मानते, बल्कि समाज, परिस्थितियों और अन्य लोगों को दोषी ठहराते हैं। रैशनलाइजेशन ऑफ crimes. Samenow बताते हैं कि अपराधी अपने अपराधों को सही ठहराने के लिए तरह तरह के तर्क गढ़ते हैं। वे अपने अंदर एक रैशनलाइजेशन विकसित कर लेते हैं जिससे उन्हें लगता है कि उनके किए गए काम जायज हैं। उदाहरण के लिए, एक चोर यह सोच सकता है कि उसने जो चोरी की वह इसीलिए सही थी क्योंकि वह अमीर लोगों से पैसा ले रहा था जिन्हें उसकी जरूरत नहीं थी। एक धोखेबाज यह मान सकता है कि उसने किसी का नुकसान नहीं किया क्योंकि वह केवल सिस्टम को मात दे रहा था। इस तरह की सोच अपराधियों को मानसिक शांति देती है और उन्हें अपने अपराधों का बोझ महसूस नहीं होता। द ब्लेम गेम. इस अध्याय में सैमनाओ इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधी अपनी गलतियों के लिए कभी खुद को जिम्मेदार नहीं ठहराते। इसके बजाय वे दोष दूसरों पर मढ़ते हैं। वे अपने अपराधों के लिए समाज, सरकार, कानून व्यवस्था, परिवार, दोस्तों या परिस्थितियों को दोषी ठहराते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी यह तर्क दे सकता है कि वह इसलिए चोरी कर रहा है क्योंकि समाज ने उसे सही मौके नहीं दिए, या फिर एक हिंसक अपराधी यह कह सकता है कि वह इसलिए हिंसक हुआ क्योंकि उसे बचपन में दुर्व्यवहार का सामना करना पड़ा था। इस ब्लेम गेम के जरिए अपराधी अपने अपराधों से बच निकलने का रास्ता ढूंढ लेते हैं। एंटाइटलमेंट मेंटालिटी। सैमनो बताते हैं कि अपराधियों में अक्सर एक एंटाइटलमेंट मेंटालिटी पाई जाती है। उन्हें लगता है कि वे विशेष हैं और उन्हें वह सब कुछ मिलना चाहिए जो वे चाहते हैं, चाहे उसे पाने का तरीका कोई भी हो। यह मानसिकता अपराधियों को अपने अपराधों को सही ठहराने में मदद करती है। उन्हें लगता है कि दुनिया ने उनके साथ अन्याय किया है, इसलिए वे जो भी कदम उठा रहे हैं वह पूरी तरह से सही है। वे यह मानते हैं कि वे विशेषाधिकार प्राप्त हैं और समाज के नियम उनके लिए लागू नहीं होते। इस सोच से अपराधी अपने आप को हर गलत काम के लिए सही ठहराते हैं, चाहे वह चोरी, धोखा या हिंसा क्यों न हो। मिनिमाइजेशन ऑफ हार्म। सैमनाओ इस अध्याय में इस बात पर भी जोर देते हैं कि अपराधी अक्सर अपने अपराधों के असर को कम करके देखते हैं। वे यह मानते हैं कि उनके कामों से कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ है, इसलिए उनके अपराध गंभीर नहीं हैं। उदाहरण के लिए, एक चोर यह सोच सकता है कि उसने सिर्फ थोड़ा सा ही पैसा चुराया है जिससे किसी को कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ, या फिर एक धोखेबाज यह तर्क दे सकता है कि उसने सिर्फ एक बड़ी कंपनी को धोखा दिया है जो कि इसे सहन कर सकती है। इस मिनिमाइजेशन की प्रक्रिया के जरिए अपराधी अपने अपराधों को कमतर करके देखते हैं और खुद को निर्दोष महसूस करते हैं। The denial of victimhood. Samenow बताते हैं कि अपराधी अक्सर अपने शिकारों को दोषी ठहराते हैं और उनके दर्द और नुकसान को नकारते हैं। वे यह मानते हैं कि उनके शिकार किसी न किसी तरह से अपराध के लिए जिम्मेदार थे और इसलिए वे खुद को दोषी नहीं मानते। उदाहरण के लिए, एक बलात्कारी यह सोच सकता है कि उसकी शिकार ने उसे उकसाया था, या फिर एक धोखेबाज यह मान सकता है कि उसका शिकार बहुत भोला था और इसलिए वह धोखा खाने का हकदार था। इस डिनायल ऑफ विक्टिमहुड के जरिए अपराधी अपने अपराधों के नैतिक पहलुओं से खुद को दूर कर लेते हैं और खुद को निर्दोष समझते हैं। कंक्लूजन। इस अध्याय के अंत में सेमेनोव इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधी अपने अपराधों के लिए हमेशा कोई न कोई तर्क और बहाना ढूंढ लेते हैं। वे अपने आप को कभी दोषी महसूस नहीं करते, बल्कि अपने अपराधों को सही ठहराने के लिए तरह-तरह के तर्क गढ़ते हैं। यह अध्याय हमें यह समझने में मदद करता है कि अपराधी क्यों और कैसे अपने गलत कामों को सही ठहराते हैं और ये सोच उन्हें बार-बार अपराध की ओर धकेलती है। अगर हमें अपराधियों को सुधारना है तो सबसे पहले हमें उनके तर्कों और बहानों को चुनौती देनी होगी और उन्हें उनके अपराधों की सच्चाई से रूबरू कराना होगा। समापन। ये अध्याय इस बात पर प्रकाश डालता है कि अपराधी अपनी गलत सोच से कैसे अपने अपराधों को सही ठहराते हैं और खुद को निर्दोष मानते हैं। यह समझना हमारे लिए महत्वपूर्ण है ताकि हम अपराधियों की इस मानसिकता को बदल सकें और उन्हें सही रास्ते पर ला सकें। Chapter three, the criminal's self image. Introduction to the criminal's self image. Inside the criminal mind के तीसरे अध्याय में Stanton Samenow हमें अपराधियों की आत्मछवि सेल्फ इमेज के बारे में गहराई से बताते हैं। इस अध्याय का मुख्य विषय ये है कि अपराधी खुद को कैसे देखते हैं और कैसे उनकी यह आत्मछवि और की उनके अपराधी बनने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। सेमेनोव बताते हैं कि अपराधियों की आत्मछवि उनकी सोच, उनके फैसले और उनके कार्यों को गहराई से प्रभावित करती है। The inflated ego. Samenow इस अध्याय में इन्फ्लेटेड ईगो या बढ़े हुए अहंकार के बारे में चर्चा करते हैं। अपराधियों में आमतौर पर एक बढ़ा चढ़ा हुआ अहंकार होता है। वे खुद को सबसे ऊपर मानते हैं और उन्हें लगता है कि वे दूसरों से बेहतर हैं। उनका यह अहंकार उन्हें दूसरों के प्रति संवेदनहीन बना देता है क्योंकि वे खुद को बाकी सबसे ऊपर मानते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी यह सोच सकता है कि उसके पास ऐसी विशेष क्षमताएं हैं जो आम इंसान के पास नहीं होती और इसीलिए वह जो भी करता है वह सही है। यह बढ़ा हुआ अहंकार उन्हें कानून और नैतिकता से परे महसूस कराता है, जिससे वे बिना किसी पछतावे के अपराध कर सकते हैं। The perception of power. Samenow बताते हैं कि अपराधियों की आत्मछवि का एक और महत्वपूर्ण हिस्सा है उनकी पावर परसेप्शन। वे खुद को शक्तिशाली मानते हैं और उन्हें लगता है कि उनके पास दूसरों पर नियंत्रण रखने की ताकत है। यह शक्ति की भावना उन्हें अपराध करने के लिए प्रेरित करती है क्योंकि वे इसे एक चुनौती के रूप में देखते हैं और इसे साबित करना चाहते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी को लगता है कि वह कानून को धता बताकर, दूसरों को धोखा देकर या हिंसा का सहारा लेकर अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर सकता है। यह शक्ति की भावना उन्हें अन्य लोगों को अपने वश में करने के लिए प्रेरित करती है और वे अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी अपराधियों में अक्सर एक सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है, यानी कि वे खुद को दूसरों से बेहतर मानते हैं। उन्हें लगता है कि वे खास हैं और उनके साथ विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए, एक अपराधी को यह महसूस हो सकता है कि वह कानून से ऊपर है और इसीलिए उसे कानून का पालन करने की जरूरत नहीं है, या फिर वह सोच सकता है कि उसके पास दूसरों को धोखा देने का अधिकार है क्योंकि वे वे उसके स्तर के नहीं हैं। यह भावना उन्हें बिना किसी पछतावे के अपराध करने के लिए प्रेरित करती है क्योंकि वे खुद को उन नियमों से परे मानते हैं जो बाकी सभी पर लागू होते हैं। डिस्टॉर्टेड सेल्फ परसेप्शन Samenow बताते हैं कि अपराधियों की आत्मछवि अक्सर विकृत होती है। वे अपने वास्तविक स्वभाव और दूसरों के प्रति अपने कर्तव्यों को सही तरीके से नहीं समझते। वे अपनी गलतियों को नजरअंदाज करते हैं और अपने आप को एक पीड़ित या नायक के रूप में देखते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी जो हिंसा करता है वह खुद को एक रक्षक के रूप में देख सकता है जो सिर्फ न्याय कर रहा है, या फिर एक चोर खुद को एक रोबिन हुड के रूप में देख सकता है जो अमीरों से लेकर गरीबों को दे रहा है। यह विकृत आत्मछवि के उन्हें अपने अपराधों को सही ठहराने में मदद करती है और वे खुद को किसी भी तरह की जिम्मेदारी से दूर कर लेते हैं। Denial of wrong doing Samenow इस अध्याय में इस बात पर भी जोर देते हैं कि अपराधी अपने गलत कामों को स्वीकार नहीं करते। उनकी आत्मछवि इस तरह से विकृत होती है कि वे अपने कामों को गलत मानने से इनकार कर देते हैं। वे सोचते हैं कि जो कुछ भी उन्होंने किया वह पूरी तरह से जायज था और वे कभी अपने आप को दोषी महसूस नहीं करते। उदाहरण के लिए, एक धोखेबाज यह मान सक उदाहरण के लिए एक अपराधी को लगता है कि वह कानून को धता बताकर, दूसरों को धोखा देकर या हिंसा का सहारा लेकर अपनी शक्ति का प्रदर्शन कर सकता है। यह शक्ति की भावना उन्हें अन्य लोगों को अपने वश में करने के लिए प्रेरित करती है और वे अपने अहंकार को संतुष्ट करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं। सेंस ऑफ सुपीरियॉरिटी अपराधियों में अक्सर एक सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स पाया जाता है, यानी कि वे खुद को दूसरों से बेहतर मानते हैं। उन्हें लगता है कि वे खास हैं और उनके साथ विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। उदाहरण के लिए, एक अपराधी को यह महसूस हो सकता है कि वह कानून से ऊपर है और इसीलिए उसे कानून का पालन करने की जरूरत नहीं है, या फिर वह सोच सकता है कि उसके पास दूसरों को धोखा देने का अधिकार है क्योंकि वे वे उसके स्तर के नहीं हैं। यह भावना उन्हें बिना किसी पछतावे के अपराध करने के लिए प्रेरित करती है क्योंकि वे खुद को उन नियमों से परे मानते हैं जो बाकी सभी पर लागू होते हैं। डिस्टॉर्टेड सेल्फ परसेप्शन Samenow बताते हैं कि अपराधियों की आत्मछवि अक्सर विकृत होती है। वे अपने वास्तविक स्वभाव और दूसरों के प्रति अपने कर्तव्यों को सही तरीके से नहीं समझते। वे अपनी गलतियों को नजरअंदाज करते हैं और अपने आप को एक पीड़ित या नायक के रूप में देखते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी जो हिंसा करता है वह खुद को एक रक्षक के रूप में देख सकता है जो सिर्फ न्याय कर रहा है, या फिर एक चोर खुद को एक रोबिन हुड के रूप में देख सकता है जो अमीरों से लेकर गरीबों को दे रहा है। यह विकृत आत्मछवि के उन्हें अपने अपराधों को सही ठहराने में मदद करती है और वे खुद को किसी भी तरह की जिम्मेदारी से दूर कर लेते हैं। Denial of wrong doing. Samenow इस अध्याय में इस बात पर भी जोर देते हैं कि अपराधी अपने गलत कामों को स्वीकार नहीं करते। उनकी आत्मछवि इस तरह से विकृत होती है कि वे अपने कामों को गलत मानने से इनकार कर देते हैं। वे सोचते हैं कि जो कुछ भी उन्होंने किया वह पूरी तरह से जायज था और वे कभी अपने आप को दोषी महसूस नहीं करते। उदाहरण के लिए, एक धोखेबाज यह मान सकता है कि उसने कोई गलत काम नहीं किया क्योंकि वह सिर्फ सिस्टम को मात दे रहा था। इसी तरह एक हिंसक अपराधी यह तर्क दे सकता है कि उसने जो कुछ भी किया वह सही था क्योंकि वह अपने सम्मान की रक्षा कर रहा था। यह डिनायल उन्हें उनके अपराधों का सामना करने से बचाता है और उन्हें उनके कार्यों के नैतिक परिणामों से दूर रखता है। कंक्लूजन। इस अध्याय के अंत में Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधियों की आत्मछवि सत्सार की उनकी अपराधी प्रवृत्ति का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। उनकी विकृत और अहंकारी सोच उन्हें अपराध की ओर धकेलती है और वे अपने अपराधों को सही ठहराने के लिए अपनी आत्मछवि का उपयोग करते हैं। यह अध्याय हमें यह समझने में मदद करता है कि अपराधियों की सोच कैसे काम करती है और उनकी आत्मछवि का ख्याल उनके अपराधी बनने में कैसे योगदान देती है। अगर हमें अपराधियों को सुधारना है तो हमें उनकी इस विकृत आत्मछवि को बदलने के लिए काम करना होगा और उन्हें उनके वास्तविक स्वभाव और जिम्मेदारियों का एहसास कराना होगा। समापन। ये अध्याय अपराधियों की आत्मछवि को गहराई से समझाता है और यह बताता है कि उनकी विकृत सोच कैसे उन्हें बार-बार अपराध करने के लिए प्रेरित करती है। यह समझना हमारे लिए आवश्यक है ताकि हम अपराधियों की इस मानसिकता को बदलने और उन्हें सही दिशा में ले जाने के लिए कदम उठा सकें। चैप्टर चार, अपराधी व्यवहार में सोचने के पैटर्न की भूमिका। अपराधी सोचने के पैटर्न की शुरुआत। Inside the Criminal Mind के चौथे अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों के सोचने के तरीकों, थिंकिंग पैटर्न्स पर गहराई से चर्चा करते हैं। इस अध्याय का मुख्य विषय है कि कैसे अपराधियों के सोचने के तरीके या पैटर्न उनके आपराधिक व्यवहार का कारण बनते हैं। Samenow बताते हैं कि अपराधी किस तरह से अलग तरह से सोचते हैं और कैसे उनकी विचार प्रक्रिया सामान्य लोगों से अलग होती है। The criminal's view of the world. अपराधियों का दुनिया को देखने का तरीका आम लोगों से काफी अलग होता है। Samenow बताते हैं कि अपराधियों के सोचने का तरीका संकीर्ण, नैरो और तर्कहीन, इरेशनल होता है। वे दुनिया को एक ऐसी जगह के रूप में देखते हैं जहां उन्हें हमेशा दूसरों से फायदा उठाना चाहिए। वे हमेशा खुद के फायदे के बारे में सोचते हैं और दूसरों के अधिकारों, भावनाओं या जरूरतों का कोई ख्याल नहीं रखते। उदाहरण के लिए, एक अपराधी के लिए एक मौका का मतलब होता है कि वह बिना पकड़े कोई गलत काम कर सकता है। उसके दिमाग में यह सवाल नहीं होता कि यह सही है या गलत। उसके लिए सिर्फ फायदा या नुकसान मायने रखता है। यही वर्ल्ड व्यू उनके आपराधिक व्यवहार का एक बड़ा कारण है। The process of victim stance. Samenow बताते हैं कि अपराधी अक्सर खुद को पीड़ित, विक्टिम के रूप में देखते हैं। वे अपने गलत कामों को सही ठहराने के लिए इस विक्टिम स्टांस का उपयोग करते हैं। वे यह मानते हैं कि दुनिया उनके खिलाफ है और इसीलिए वे जो भी करते हैं वह उनकी परिस्थितियों का जवाब है। उदाहरण के लिए, एक अपराधी यह सोच सकता है कि वह चोरी कर रहा है क्योंकि उसे समाज ने आर्थिक रूप से मौका नहीं दिया, या फिर एक हिंसक अपराधी यह मान सकता है कि उसे बचपन में दुर्व्यवहार सहना पड़ा, इसीलिए उसकी हिंसा जायज है। इस विक्टिम स्टांस के जरिए अपराधी अपने अपराधों का दोष दूसरों पर मढ़ते हैं और खुद को मासूम समझते हैं। The need for immediate gratification. Samenow बताते हैं कि अपराधियों में अक्सर इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन की आवश्यकता होती है। उन्हें तुरंत संतुष्टि चाहिए और वे किसी भी चीज के लिए इंतजार नहीं करना चाहते। ये सोच उन्हें जल्दबाजी में और गैर जिम्मेदाराना तरीके से फैसले लेने के लिए प्रेरित करती है। उदाहरण के लिए, एक अपराधी को कोई चीज चाहिए तो वह उसे पाने के लिए तुरंत चोरी करने की सोच सकता है, बजाय इसके कि वह मेहनत करे और वैध तरीके से कमाए। इसी तरह एक व्यक्ति गुस्से में तुरंत हिंसा का सहारा ले सकता है क्योंकि वह अपनी भावनाओं को काबू में नहीं रख पाता। यह नीड फॉर इमीडिएट ग्रेटिफिकेशन अपराधियों को सोचने और योजनाबद्ध तरीके से काम करने से रोकती है और उन्हें तात्कालिक इच्छाओं के लिए गलत कदम उठाने पर मजबूर करती है। The criminals lack of empathy. Samenow इस अध्याय में बताते हैं कि अपराधियों के सोचने के तरीकों में एक बहुत बड़ा अंतर उनकी एम्पैथी की कमी है। वे दूसरों की भावनाओं को समझने या महसूस करने में असमर्थ होते हैं। इसका मतलब है कि वे अपने कार्यों के कारण दूसरों को होने वाले दर्द, कष्ट या परेशानी की परवाह नहीं करते। उदाहरण के लिए, एक धोखेबाज को अपने शिकार की वित्तीय स्थिति की चिंता नहीं होती, वह केवल अपने फायदे के बारे में सोचता है। या एक हिंसक अपराधी अपने शिकार की चोट या भावनात्मक आघात के बारे में नहीं सोचता, क्योंकि उसके लिए केवल उसकी अपनी भावनाएं महत्वपूर्ण होती हैं। यह लैक ऑफ एम्पैथी उन्हें दूसरों के प्रति असंवेदनशील बनाती है और उनके अपराधों को बढ़ावा देती है। The all or nothing thinking. Samenow बताते हैं कि अपराधियों में अक्सर ऑल और नथिंग थिंकिंग की प्रवृत्ति होती है। उनके लिए चीजें या तो पूरी तरह से सही होती हैं या पूरी तरह से गलत। वे ग्रे क्षेत्र, ग्रे एरिया को समझने या स्वीकार करने में असमर्थ होते हैं। उदाहरण के लिए, एक अपराधी सोच सकता है कि अगर वह एक बार पकड़ा गया है तो उसका पूरा जीवन बर्बाद हो गया है और अब उसके पास अपराध के अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं है। इस तरह का सोचने का तरीका उन्हें रचनात्मक रूप से समस्या का समाधान करने से रोकता है और उन्हें एक ही तरह के गलत फैसले करने के लिए मजबूर करता है। The mindset of entitlement. Samenow इस अध्याय में यह भी बताते हैं कि अपराधियों में एक गहरी एंटाइटलमेंट मेंटालिटी पाई जाती है। उन्हें लगता है कि वे जो चाहते हैं उसे पाने का अधिकार रखते हैं, चाहे वह तरीका सही हो या गलत। इस सोच के कारण वे किसी भी तरह के नियम या कानून को अपने ऊपर लागू नहीं मानते। उदाहरण के लिए, एक अपराधी को लग सकता है कि वह विशेष है और इसलिए जो भी कदम उठाए वह जायज है। यह मानसिकता उन्हें नियमों और नैतिकता की परवाह किए बिना अपने स्वार्थों के अनुसार कार्य करने के लिए प्रेरित करती है। कंक्लूजन। इस अध्याय के अंत में Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधियों के सोचने के तरीके उनकी अपराधी प्रवृत्ति का मूल कारण है। उनकी विकृत सोच उन्हें अपराध करने के लिए प्रेरित करती है और जब तक उनके सोचने के तरीके में बदलाव नहीं आता वे अपराध करते रहेंगे। यह अध्याय हमें यह समझने में मदद करता है कि अपराधियों की सोच कैसे काम करती है और कैसे उनकी मानसिकता को बदलना उनके सुधार का पहला कदम हो सकता है। यदि हमें अपराधियों को सुधारना है तो हमें उनकी विकृत सोच और मानसिकता को पहचानना और चुनौती देना होगा। समापन। यह अध्याय अपराधियों के सोचने के तरीकों के बारे में गहराई से जानकारी प्रदान करता है और यह बताता है कि उनकी विकृत सोच कैसे उन्हें बार-बार अपराध करने के लिए प्रेरित करती है। यह समझना हमारे लिए महत्वपूर्ण है ताकि हम अपराधियों की इस मानसिकता को बदलने और उन्हें सही दिशा में ले जाने के लिए कदम उठा सकें। अध्याय पाँच, चुनाव की शक्ति, अपराध व्यवहार में चुनाव की शक्ति की शुरुआत। इस अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों के व्यवहार में चॉइस यानी चुनाव की भूमिका पर गहराई से चर्चा करते हैं। Samenow यह तर्क देते हैं कि अपराधी अपने अपराध करने के फैसले खुद करते हैं। ये किसी बाहरी दबाव या परिस्थितियों का परिणाम नहीं होता। अपराधियों के दिमाग में हमेशा विकल्प होते हैं, लेकिन वे अपराध का रास्ता चुनते हैं। यह अध्याय इस सोच को चुनौती देता है कि अपराधी परिस्थितियों का शिकार होते हैं और बताता है कि अपराधी अपने खुद के चुनावों से अपने भाग्य का निर्माण करते हैं। Rejecting the notion of the victim of circumstance. Samenow इस विचार को सिरे से खारिज करते हैं कि अपराधी परिस्थितियों के शिकार होते हैं। वह तर्क देते हैं कि विक्टिम ऑफ सर्कमस्टांस वाली सोच अपराधियों के अपराधी व्यवहार को सही ठहराने का एक तरीका है। समाज में यह धारणा बनाई जाती है कि गरीबी, खराब परवरिश या सामाजिक अन्याय अपराध का कारण होते हैं, लेकिन Samenow का मानना है कि ये कारण केवल बहाने हैं जो अपराधी अपने अपराधों को जायज ठहराने के लिए बनाते हैं। उदाहरण के लिए, एक चोर कह सकता है कि उसने चोरी इसीलिए की क्योंकि वह गरीब है, लेकिन Samenow के अनुसार गरीबी से जूझने वाले लाखों लोग हैं जो अपराध नहीं करते। अपराधी अपनी मर्जी से अपराध का चुनाव करते हैं, न कि परिस्थितियों के दबाव में। The illusion of no choice. Samenow बताते हैं कि अपराधी अक्सर यह कह है यह कहकर खुद को बचाने की कोशिश करते हैं कि उनके पास कोई विकल्प नहीं था। वे अपने अपराधों को एक मजबूरी की तरह प्रस्तुत करते हैं, लेकिन वास्तव में हर इंसान के पास विकल्प होते हैं। अपराधी के लिए चोरी झूठ या हिंसा का सहारा लेना एक सक्रिय विकल्प होता है, न कि एक मजबूरी। उदाहरण के लिए, एक व्यक्ति जो धोखाधड़ी करता है वह दावा कर सकता है कि उसके पास पैसे कमाने का और कोई तरीका नहीं था, लेकिन यह पूरी तरह गलत है। असल में उसने आसान रास्ता चुना, बजाय इसके कि वह मेहनत करे और ईमानदारी से कमाए। Samenow कहते हैं कि अपराधी चॉइस के जरिए अपने आपराधिक रास्ते का निर्माण करते हैं। Rationalisation and justification of crime. अपराधी अपने गलत चुनावों को सही ठहराने के लिए रैशनलाइजेशन और जस्टिफिकेशन का सहारा लेते हैं। वे अपने आप को यह यकीन दिलाते हैं कि उनका आपराधिक व्यवहार सही है या वे जो कर रहे हैं वह जायज है। यह उनके अपराध करने के रास्ते को आसान बनाता है। उदाहरण के लिए, एक अपराधी सोच सकता है कि मैंने सिर्फ अमीर से चुराया है और वह पहले से ही बहुत सारा पैसा रखता है। यह सोच उन्हें अपने अपराध को नैतिक, मॉरल रूप से सही मानने का एक बहाना देती है। लेकिन Samenow इस प्रकार की सोच को सेल्फ डिसेप्शन कहते हैं, यानी खुद को धोखा देना। The role of self concept in choices. Samenow बताते हैं कि अपराधियों का सेल्फ कॉन्सेप्ट यानी खुद के बारे में धारणा भी उनके चुनावों को प्रभावित करती है। बहुत से अपराधी खुद को शक्तिशाली और बुद्धिमान मानते हैं और इसलिए उन्हें लगता है कि वे कानून से ऊपर हैं। वे सोचते हैं कि वे पकड़े नहीं जाएंगे या वे किसी भी परिस्थिति को संभाल सकते हैं। उदाहरण के लिए एक घोटालेबाज स्कैमर। उदाहरण के लिए एक घोटालेबाज स्कैमर यह सोच सकता है कि वह इतना चतुर है कि उसे कोई पकड़ नहीं सकता। इस प्रकार की आत्मधारणा उन्हें अपराध करने के लिए प्रेरित करती है और उन्हें अपनी शक्ति और नियंत्रण का एहसास कराती है। Breaking the pattern of criminal choices. Samenow बताते हैं कि अपराधियों के लिए अपने आपराधिक चुनावों से बाहर निकलना आसान नहीं होता। अपराध एक आदत बन जाती है और अपराधी अपने आप को एक चक्र में फंसा हुआ पाते हैं, जहां वे बार-बार अपराध करने के लिए मजबूर महसूस करते हैं। हालांकि Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधियों के पास हमेशा अपने सोचने के तरीके को बदलने और अपनी जिंदगी को नए सिरे से शुरू करने का विकल्प होता है। उनके सुधार का पहला कदम है स्वीकार करना कि उनके अपराध उनके अपने चुनावों का परिणाम है और उन्हें अपनी जिम्मेदारी लेनी होगी। The importance of accountability. Samenow इस अध्याय में बताते हैं कि अपराधियों को सुधारने का एकमात्र तरीका है उन्हें उनकी जवाबदेही यानी अकाउंटेबिलिटी का एहसास कराना। जब तक वे अपने अपराधों की जिम्मेदारी नहीं लेंगे और यह नहीं समझेंगे कि उनके अपराध उनके अपने गलत चुनावों का नतीजा है, तब तक वे नहीं बदल सकते। उदाहरण के लिए, अगर एक अपराधी यह समझ ले कि वह खुद अपने अपराध के लिए जिम्मेदार है, न कि कोई बाहरी कारण या परिस्थिति, तो यह समझ उसे बदलने का पहला कदम हो सकती है। इसलिए Samenow कहते हैं कि अपराधियों को सही दिशा में ले जाने के लिए उनका पर्सनल अकाउंटेबिलिटी स्वीकार करना जरूरी है। कंक्लूजन। अध्याय पांच का सार ये है कि अपराधी अपने अपराध करने का निर्णय खुद लेते हैं और उनके अपराधी बनने के पीछे उनकी खुद की सोच और चुनाव होते हैं। बाहरी परिस्थितियां चाहे जितनी भी कठिन हो, अपराध के लिए मजबूरी नहीं बनती। यह विचार कि अपराधी अपनी सोच और चुनावों से अपने आपराधिक रास्ते का निर्माण करते हैं, समाज को यह सोचने पर मजबूर करता है कि कैसे अपराधियों के सुधार के लिए सही कदम उठाए जाएं। Samenow इस अध्याय में यह स्पष्ट करते हैं कि अपराधियों को सुधारने के लिए हमें उनके सोचने के तरीके और उनके अपराधों के लिए उन्हें जिम्मेदार ठहराने की जरूरत है। केवल तभी हम अपराधियों को एक नया जीवन जीने का मौका दे सकते हैं। समापन। ये अध्याय अपराधियों की मानसिकता को समझने का एक गहरा विश्लेषण प्रस्तुत करता है और बताता है कि उनके चुनाव ही उनकी अपराधी प्रवृत्ति का असली कारण है। अपराधियों को बदलने के लिए यह समझना जरूरी है कि बदलाव का पहला कदम उनकी खुद की सोच में बदलाव लाना है। Chapter six, habits of thought, introduction to criminal thinking patterns. इस अध्याय में Stanton Samenow यह समझाने की कोशिश करते हैं कि अपराधियों की सोचने की आदतें, हैबिट्स ऑफ थॉट, किस तरह से उनकी आपराधिक गतिविधियों का आधार बनती हैं। अपराधियों के दिमाग में जो पैटर्न्स और आदतें बनती हैं, वे उनके व्यवहार को निर्धारित करती हैं। ये सोचने के तरीके अक्सर इतने गहरे और जटिल होते हैं कि वे अपराधी के जीवन का हिस्सा बन जाते हैं, जो उनके हर कदम और निर्णय को प्रभावित करते हैं। Samenow बताते हैं कि अपराधियों की सोचने की आदतें इतनी गहरी होती हैं कि वे अपने अपराधी स्वभाव को सही ठहराने के लिए हर संभव तरीका ढूंढ लेते हैं। Understanding the criminal mindset. Samenow का तर्क है कि अपराधियों की सोच में कुछ खास पैटर्न होते हैं जो आम लोगों से अलग होते हैं। ये पैटर्न उनके जीवन के हर पहलू में नजर आते हैं। वे अपने कार्यों को जायज ठहराने के लिए मानसिक रैशनलाइजेशन रैशनलाइजेशन करते हैं और दूसरों को दोषी ठहराते हैं। यह अपराधियों की सेल्फ सेंटर्ड सोच का नतीजा होता है, जिसमें वे हमेशा अपने बारे में सोचते हैं और दूसरों की भावनाओं या उनकी जरूरतों का कोई ध्यान नहीं रखते। उदाहरण के लिए, एक अपराधी जो ड्रग्स की तस्करी करता है, वह अपने कार्यों को सही ठहराते हुए कह सकता है कि मैं सिर्फ अपनी जरूरतों को पूरा कर रहा हूँ या मैंने किसी को मजबूर नहीं किया, वे खुद खरीद रहे हैं। यह सोचने का तरीका अपराधियों की अपराधी मानसिकता का हिस्सा बन जाता है। Traits of criminal thinking patterns. Samenow अपराधियों की सोच के कई लक्षणों को विस्तार से बताते हैं जो उनकी आपराधिक मानसिकता को प्रकट करते हैं। एंटाइटलमेंट, अधिकार की भावना। अपराधी अक्सर यह मानते हैं कि वे विशेष अधिकारों के हकदार हैं। उन्हें लगता है कि उनके पास नियमों और कानूनों को तोड़ने का अधिकार है। वे सोचते हैं कि उनका जीवन सबसे महत्वपूर्ण है और उन्हें अपनी इच्छाओं को पूरा करने का हर हक है, चाहे उसका तरीका कोई भी हो। पावर एंड कंट्रोल, शक्ति और नियंत्रण की इच्छा। अपराधियों की एक और आदत यह है कि वे हमेशा दूसरों पर नियंत्रण पाना चाहते हैं। वे मानते हैं कि शक्ति और नियंत्रण हासिल करने के लिए धोखा, हिंसा और जोड़ तोड़ करना जायज है। क्रॉनिक लाइंग, लगातार झूठ बोलना। अपराधी अपनी आदतों और इरादों को छिपाने के लिए लगातार झूठ बोलते हैं। उनके लिए झूठ बोलना एक साधारण बात होती है, चाहे वह किसी भी स्थिति में क्यों न हो। वे अपने आप को निर्दोष और दूसरों को दोषी दिखाने के लिए हर तरह के झूठ बोलते हैं। जस्टिफिकेशन, जायज ठहराना। अपराधी अपने अपराधों को सही ठहराने के लिए हर संभव तर्क और बहाने ढूंढते हैं। वे मानते हैं कि उनकी स्थिति, चाहते या परिस्थिति उनके अपराधों को जायज ठहराती है। लैक ऑफ रिमोर्स, पछतावे की कमी। अधिकांश अपराधियों में अपने किए पर कोई पछतावा नहीं होता। वे अपने अपराधों को बस एक गलती मानते हैं या यह सोचते हैं कि उन्होंने जो किया वह सही था। लैक ऑफ एम्पैथी, संवेदना की कमी। अपराधी दूसरों की भावनाओं या जरूरतों के प्रति असंवेदनशील होते हैं। वे किसी की परवाह नहीं करते कि उनके कार्यों का दूसरों पर क्या असर पड़ रहा है। इन लक्षणों के साथ अपराधी सोचते हैं कि उन्हें अपने हर कार्य के लिए सही ठहराने का अधिकार है और कानून से ऊपर होने का भी। The role of manipulation in criminal thinking. Samenow इस अध्याय में बताते हैं कि अपराधी अपनी सोच के इन पैटर्न्स का उपयोग दूसरों को मैनिपुलेट मैनिपुलेट करने के लिए करते हैं। वे अपने फायदे के लिए दूसरों के साथ चालबाजी करते हैं, उन्हें गुमराह करते हैं और यहाँ तक कि भावनात्मक रूप से ब्लैकमेल करते हैं। उनके लिए दूसरों के साथ चालाकी करना एक कला है जिसे वे बड़े ही कुशल तरीके से अंजाम देते हैं। उदाहरण के लिए, एक धोखेबाज कन आर्टिस्ट किसी निर्दोष व्यक्ति को अपनी बातों के जाल में फंसाकर उसकी संपत्ति हड़प सकता है। वह इसे एक चुनौती की तरह लेता है और अपने शिकार की कमजोरियों का फायदा उठाता है। इस तरह का सोचने का तरीका उनके अपराधी वेओ व्यक्तित्व का हिस्सा बन जाता है। Criminal thinking patterns and rehabilitation challenges. Samenow बताते हैं कि अपराधियों की इन गहरी जड़ें, सोचने की आदतें ही उन्हें सुधारने में सबसे बड़ी बाधा होती हैं। जब तक अपराधी अपनी सोचने के तरीके में बदलाव नहीं लाते, तब तक उनका सुधारना संभव नहीं होता। उदाहरण के लिए, यदि एक अपराधी को जेल में डाल दिया जाता है, लेकिन वह अभी भी अपने आप को बेगुनाह मानता है और सोचता है कि उसे गलत तरीके से फंसाया गया है, तो उसके सुधार की संभावना बहुत कम होती है। इसलिए सैमेनो इस बात पर जोर देते हैं कि सुधार की प्रक्रिया में सबसे पहले अपराधियों को अपनी सोच की इन आदतों को पहचानना और बदलना होता है। कंक्लूजन। अध्याय छह अपराधियों की मानसिकता और उनकी सोचने की आदतों के बारे में गहन विश्लेषण प्रस्तुत करता है। यह बताता है कि अपराधियों की सोचने के तरीके न केवल उनके अपराध करने के निर्णयों को प्रभावित करते हैं, बल्कि उनके सुधार के रास्ते में भी रुकावट पैदा करते हैं। सेमेनो का तर्क है कि जब तक अपराधी अपनी सोचने की आदतों को नहीं पहचानते और उनमें बदलाव नहीं लाते, तब तक उनका पुनर्वास और सुधार नामुमकिन है। सेमेनो का निष्कर्ष यही है कि अपराधियों के सोचने के तरीके को बदलने के लिए सबसे पहले उन्हें उनकी खुद की गलत सोच और उसके परिणामों की जिम्मेदारी लेने की आवश्यकता है। तभी हम अपराधियों को एक बेहतर जीवन की ओर ले जाने की उम्मीद कर सकते हैं। Chapter seven, the family's role in criminal thinking, introduction to the impact of family on criminal behaviour. इस अध्याय में Stanton Samenow परिवार के महत्व और उसके अपराधी मानसिकता पर पड़ने वाले प्रभाव के बारे में चर्चा करते हैं। उन्होंने यह बताया है कि अपराधी की सोच और उसके व्यवहार में परिवार का क्या योगदान होता है। आमतौर पर यह समझा जाता है कि अपराधियों का व्यवहार उनके खराब पारिवारिक पृष्ठभूमि की वजह से होता है, लेकिन सामेनो इस सामान्य विचार को चुनौती देते हैं। उनका मानना है कि केवल परिवार या सामाजिक स्थिति के कारण ही कोई अपराधी नहीं बनता, बल्कि यह अपराधियों की सोचने की व्यक्तिगत आदतों का नतीजा होता है। सामेनो इस अध्याय में विस्तार से बताते हैं कि किस तरह से एक परिवार अपराधी मानसिकता के विकास में सकारात्मक या नकारात्मक भूमिका निभा सकता है। Debunking the bad family myth. Samenow से यह तर्क देते हैं कि यह मिथक मिथ है कि सभी अपराधी खराब परिवार से आते हैं। उनका कहना है कि ऐसा कोई निश्चित तरीका नहीं है जिससे एक परिवार यह तय कर सके कि उसका बच्चा अपराधी बनेगा या नहीं। बहुत से अपराधी ऐसे परिवारों से आते हैं जो दिखने में सामान्य और सम्मानित होते हैं। दूसरी ओर बहुत से लोग जो कठिन और अस्थिर पारिवारिक पृष्ठभूमि से आते हैं, फिर भी एक कानून का पालन करने वाले नागरिक बनते हैं। अपराधी के परिवार का दोषी ठहराना आसान है, लेकिन सामेनो बताते हैं कि यह विश्लेषण गहराई में जाने लायक है। अपराधी अक्सर अपने परिवार को उनकी स्थिति के लिए दोषी ठहराते हैं, लेकिन असल में यह उनकी सोचने की आदतों का परिणाम होता है। How family interaction shape criminal thinking. Samenow बताते हैं कि परिवार का वातावरण और उसके सदस्यों के साथ अपराधियों की इंटरेक्शन इंटरैक्शंस उनके सोचने के तरीके को प्रभावित करती है। अपराधियों के परिवार में निम्नलिखित कारक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। इनेबलिंग बिहेवियर, सक्षम बनाना। अपराधी अक्सर अपने परिवार को यह विश्वास दिलाने में सक्षम होते हैं कि वे निर्दोष हैं या परिस्थितियों का शिकार हैं। परिवार के कुछ सदस्य उनके इस तरह के व्यवहार को प्रोत्साहित भी कर सकते हैं, चाहे वे जानबूझकर ऐसा करें या अनजाने में। वे अपराधी के बहाने या झूठ को मान लेते हैं और उसकी जिम्मेदारियों को हल्का कर देते हैं। ओवर प्रोटेक्टिव और परमिसिव पेरेंटिंग, अत्यधिक सुरक्षा या अनुमति देने वाली परवरिश। कुछ माता-पिता अपने बच्चों को लेकर इतने सुरक्षात्मक होते हैं कि वे उन्हें उनकी गलतियों के परिणामों से बचाने की कोशिश करते हैं। इसका नतीजा ये होता है कि बच्चे को अपनी गलतियों का अनुभव नहीं होता और वह अपनी जिम्मेदारियों को समझने में असमर्थ रहता है। यह मानसिकता अपराधी प्रवृत्तियों को बढ़ावा दे सकती है। इनकंसिस्टेंट डिसिप्लिन, असंगत अनुशासन। परिवारों में अनुशासन की असंगति भी अपराधी मानसिकता के विकास में योगदान कर सकती है। जब बच्चे को यह संदेश मिलता है कि नियम बदल सकते हैं या उन पर लागू नहीं होते, तो वे नियमों को तोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं। मैनिपुलेशन ऑफ फैमिली मेंबर्स, परिवार के सदस्यों के साथ चालबाजी करना। अपराधी अक्सर अपने परिवार के सदस्यों को मैनिपुलेट करते हैं ताकि वे उनकी सोच का समर्थन करें। वे अपने परिवार के सदस्यों की भावनाओं का फायदा उठाते हैं और उन्हें अपने अपराधों का औचित्य प्रदान करने के लिए मजबूर करते हैं। द फैमिली स्ट्रगल, with a criminal member. Samenow यह भी बताते हैं कि अपराधियों के परिवारों के लिए यह समझना और स्वीकार करना बेहद कठिन होता है कि उनका कोई सदस्य अपराधी है। परिवार का हर सदस्य उस अपराधी व्यक्ति को सुधारने या उसे सही रास्ते पर लाने के लिए संघर्ष करता है। कई बार ये परिवार अपराधी को रहस्यमय या भ्रमित मानते हैं, लेकिन सैमनाओ बताते हैं कि अपराधी हमेशा सचेत रूप से अपनी हरकतें करते हैं। इस तरह के संघर्ष में अपराधी के परिवार वाले अक्सर गिल्ट, गिल्ट, शेम, शेम और डिनायल, डिनायल की भावनाओं का सामना करते हैं। वे अपने बच्चों के अपराधी होने की सच्चाई को अस्वीकार कर देते हैं, जो अपराधी के लिए और भी अधिक अपराध करने के लिए एक अवसर प्रदान करता है। Recognising and breaking the cycle. Samenow का तर्क है कि परिवारों को अपराधी के सोचने के तरीके को पहचानना और तोड़ना सीखना चाहिए। उन्हें अपराधी के व्यवहार के प्रति आँखें खोलनी चाहिए और समझना चाहिए कि अपराधी खुद अपनी सोच और आदतों के कारण अपराध करता है, न कि केवल पारिवारिक परिस्थितियों के कारण। सैमनाओ सुझाव देते हैं कि परिवार को अपराधी के साथ व्यवहार करते समय निम्नलिखित कदम उठाने चाहिए। सेटिंग बाउंड्रीज, सीमाएँ निर्धारित करना। परिवार के सदस्यों को अपराधी के साथ सख्त सीमाएँ निर्धारित करनी चाहिए और उसे अपने कार्यों के लिए जिम्मेदार ठहराना चाहिए। अवॉइडिंग इनेबलिंग बिहेवियर, सक्षम बनाने वाले व्यवहार से बचना। परिवार को चाहिए कि वे अपराधी की हरकतों का समर्थन न करें और उसके झूठ या बहानों को स्वीकार न करें। सीकिंग प्रोफेशनल हेल्प, पेशेवर मदद लेना। परिवार को अपराधी की सोच में बदलाव लाने के लिए पेशेवर सलाहकारों या चिकित्सकों की मदद लेनी चाहिए। एनकरेजिंग अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही प्रोत्साहित करना। परिवार को चाहिए कि वे अपराधी को उसकी गलतियों की जिम्मेदारी लेने के लिए प्रोत्साहित करें और उसके सुधार के लिए प्रयास करें। कंक्लूजन। चैप्टर सात यह स्पष्ट करता है कि परिवार अपराधी मानसिकता के विकास में भूमिका निभा सकते हैं, लेकिन वे अपराध का कारण नहीं है। सैमनो का निष्कर्ष है कि अपराधियों की मानसिकता को बदलने के लिए सबसे पहले अपराधियों को उनकी सोच की जिम्मेदारी लेने की जरूरत है और परिवारों को उनके व्यवहार को सक्षम बनाने वाले सभी व्यवहारों को खत्म करने की आवश्यकता है। इस अध्याय से यह शिक्षा मिलती है कि परिवार के सदस्यों को अपराधियों की असलियत को समझकर सही कदम उठाने की जरूरत है ताकि वे अपराधी को सुधारने में वास्तविक सहयोग दे सकें। Chapter eight, changing criminal thinking, introduction to reforming criminal minds. इस अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों की सोच को बदलने के तरीकों पर चर्चा करते हैं। उन्होंने इस बात पर जोर दिया है कि अपराधियों को सुधारना एक जटिल प्रक्रिया है जिसमें केवल बाहरी स्थितियों को बदलने से कुछ नहीं होता। असल में अपराधियों के मूलभूत सोचने के तरीके, कोर थिंकिंग पैटर्न्स को बदलने की आवश्यकता होती है। सेमनाओ के अनुसार अपराधी मानसिकता का परिवर्तन तभी संभव है जब अपराधी खुद अपनी सोच और व्यवहार को बदलने के लिए प्रतिबद्ध हो। इस अध्याय का उद्देश्य यह बताना है कि किस तरह से अपराधी की सोच को समझकर उसे सही दिशा में बदला जा सकता है। The challenge of reforming criminal minds. Samenow बताते हैं कि अपराधियों के सोचने के तरीके को बदलना बेहद कठिन होता है, क्योंकि उनकी सोच लंबे समय से विकसित और सुदृढ़ होती है। यह सिर्फ साधारण री एजुकेशन री एजुकेशन या काउंसलिंग काउंसलिंग का मामला नहीं है। अपराधी अपनी हरकतों के लिए औचित्य ढूंढते हैं और मानते हैं कि वे जो कर रहे हैं वह सही है या कम से कम उनके पास कोई और विकल्प नहीं है। इसीलिए अपराधियों को सुधारने का काम मुश्किल और निरंतर संघर्ष का होता है। कोई भी परिवर्तन तभी होता है जब अपराधी ईमानदारी, ऑनेस्टी, जिम्मेदारी, अकाउंटेबिलिटी और स्वयं नियंत्रण, सेल्फ कंट्रोल की दिशा में काम करने को तैयार हो। Essential steps in changing criminal thinking. Samenow ने अपराधी मानसिकता को बदलने के लिए कुछ आवश्यक कदम बताए हैं। Self recognition of faulty thinking, गलत सोच की आत्ममान्यता। अपराधी को पहले यह मानना होगा कि उसकी सोच गलत है और उसमें सुधार की आवश्यकता है। यह स्वीकृति एक कठिन और लंबी प्रक्रिया हो सकती है, क्योंकि अपराधी अपनी मानसिकता को छोड़ना नहीं चाहते। उन्हें यह स्वीकार करना होगा कि वे अपने विचारों और क्रियाओं के लिए जिम्मेदार हैं, न कि परिस्थितियों या दूसरों को दोष देने के। एड्रेसिंग द विक्टिम माइंडसेट, पीड़ित मानसिकता को संबोधित करना। बहुत से अपराधी अपने आप को पीड़ित के रूप में देखते हैं। वे मानते हैं कि समाज, परिवार या परिस्थितियां उन्हें अपराध करने के लिए मजबूर करती हैं। Samenow ने तर्क दिया कि इस मानसिकता को बदलना जरूरी है ताकि अपराधी अपनी जिम्मेदारी को समझें। अपराधी को यह समझना होगा कि उनका व्यवहार एक सामूहिक, कलेक्टिव विचार प्रक्रिया का परिणाम है, न कि बाहरी परिस्थितियों का। डेवलपिंग एम्पैथी, सहानुभूति विकसित करना। अपराधियों में अक्सर सहानुभूति की कमी होती है। उन्हें अपने पीड़ितों की तकलीफ का एहसास नहीं होता। Samenow कहते हैं कि अपराधियों को पीड़ितों के नजरिए से चीजों को देखने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए। उन्हें यह समझना चाहिए कि उनके कार्य दूसरों को कितना दर्द और नुकसान पहुंचा सकते हैं। यह सहानुभूति का विकास अपराधियों की सोच में बदलाव लाने के लिए महत्वपूर्ण है। सेल्फ कंट्रोल, आत्मनियंत्रण का विकास। अपराधियों में आवेग नियंत्रण, इम्पल्स कंट्रोल की कमी होती है, जो अक्सर उनके अपराध का कारण बनता है। उन्हें सिखाया जाना चाहिए कि कैसे अपने आवेगों को नियंत्रित किया जाए और शांत दिमाग से निर्णय लिया जाए। इसका अर्थ है कि अपराधी अपने गुस्से, घृणा या अन्य नकारात्मक भावनाओं को नियंत्रित कर सकें और उनका रचनात्मक उपयोग कर सकें। स्ट्रक्चर्ड रिहैबिलिटेशन प्रोग्राम्स, संरचित पुनर्वास कार्यक्रम। Samenow का मानना है कि पुनर्वास कार्यक्रमों का प्रभावी होना आवश्यक है। ये कार्यक्रम अपराधियों को अपने व्यवहार को बदलने के लिए व्यावहारिक और संरचित तरीकों की पेशकश करते हैं। इनमें अपराधियों के साथ व्यक्तिगत और समूह थेरेपी, काउंसलिंग और नियमित फीडबैक शामिल हो सकते हैं, जो उनकी प्रगति को मापने में मदद करते हैं। नियमित निगरानी और फीडबैक, परिवर्तन की प्रक्रिया में अपराधियों को नियमित रूप से मॉनिटर करना और उन्हें व्यवहार पर ईमानदार प्रतिक्रिया देना बहुत जरूरी है। जब अपराधी अपने सुधार के लिए गंभीर होते हैं तो उन्हें उनके प्रगति की जानकारी देने से उन्हें प्रेरणा मिलती है। Importance of cognitive behavioural therapy CBT. Samenow ने इस अध्याय में कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी सीबीटी का विशेष उल्लेख किया है। यह एक थेरेप्यूटिक दृष्टिकोण, थेरेप्यूटिक अप्रोच है जो अपराधियों की सोच के पैटर्न को समझने और बदलने पर केंद्रित है। सीबीटी अपराधियों को यह सिखाता है कि वे अपने विचारों को कैसे चुनौती दें और उन्हें अधिक सकारात्मक और रचनात्मक तरीके से कैसे बदलें। इसके अंतर्गत अपराधियों को उनके नकारात्मक विचारों की पहचान करने, उनका विश्लेषण करने और उन्हें स्वस्थ विचारों से बदलने की ट्रेनिंग दी जाती है। Samenow का तर्क है कि सीबीटी जैसे कार्यक्रम अपराधियों की सोच को बदलने में सबसे प्रभावी हो सकते हैं क्योंकि वे गहरी आत्म पहचान, सेल्फ अवेयरनेस और व्यवहार परिवर्तन, बिहेवियर चेंज पर केंद्रित होते हैं। The role of motivation in change. Samenow बताते हैं कि अपराधी मानसिकता में परिवर्तन केवल तब संभव है जब अपराधी खुद इसे बदलने के लिए मोटिवेटेड मोटिवेटेड हो। यह मोटिवेशन बाहरी बलों से नहीं बल्कि उनकी आंतरिक इच्छा से आनी चाहिए। अगर अपराधी को कोई इनाम, रिवॉर्ड या दंड, पनिशमेंट का डर होता है तो वे केवल अस्थायी परिवर्तन कर सकते हैं। असली बदलाव तभी होता है जब अपराधी खुद अपनी सोच और जीवन को सुधारने के लिए प्रेरित होते हैं। कंक्लूजन। चैप्टर एट का निष्कर्ष यह है कि अपराधियों की सोच में वास्तविक और स्थायी परिवर्तन लाने के लिए एक ठोस, व्यवस्थित दृष्टिकोण की आवश्यकता होती है। केवल कड़ी सजा या जेल में रखने से कुछ नहीं होगा। अपराधी को उसकी सोच और आदतों में गहराई से बदलाव की आवश्यकता होती है। Samenow इस अध्याय में इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधियों की सोच को बदलने का काम कठिन लेकिन असंभव नहीं है। इसके लिए समाज, पेशेवर सलाहकार और खुद अपराधी की ओर से समर्पण, दृढ़ता और सही दृष्टिकोण की जरूरत होती है। जब अपराधी यह समझ जाते हैं कि उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव उनके खुद के हाथों में है, तब जाकर असल परिवर्तन की प्रक्रिया शुरू होती है। अध्याय नौ, आपराधिकता का संचरण, अपराध की श्रेणी का परिचय। इस अध्याय में Stanton Samenow यह बताते हैं कि अपराधी केवल काले और सफेद यानी अच्छे और बुरे की श्रेणी में नहीं आते। उन्होंने अपराधी मानसिकता की एक विस्तृत श्रृंखला पर ध्यान केंद्रित किया है। Samenow का कहना है कि अपराधी एक कंटिन्यूअम, सातत्य पर होते हैं जिसमें उनके विचार और व्यवहार का स्तर भिन्न हो सकता है। कुछ अपराधी बेहद हिंसक होते हैं जबकि कुछ चोरी या धोखाधड़ी जैसे अपेक्षाकृत मामूली अपराधों में संलग्न होते हैं। हालांकि उनके मूल सोचने के तरीकों में समानताएं होती हैं। यह अध्याय इस बात की पड़ताल करता है कि अपराध की गंभीरता चाहे जो भी हो, अपराधी की सोच का मूल तत्व वही होता है, निजी लाभ के लिए दूसरों का शोषण। Understanding the continuum. Samenow बताते हैं कि अपराधियों की सोच और व्यवहार की तीव्रता, इंटेंसिटी में भिन्नता होती है। माइनर ऑफेंडर्स, छोटे अपराध करने वाले, ये वे लोग होते हैं जो अपेक्षाकृत कम गंभीर अपराध करते हैं, जैसे चोरी, छोटी मोटी धोखाधड़ी या नशे में गाड़ी चलाना। हालांकि उनकी सोच में मैं बच सकता हूं का विश्वास होता है। वे मानते हैं कि उनका अपराधी व्यवहार उनके जीवन के अन्य हिस्सों से अलग है और वे समाज के बाकी हिस्सों में अच्छी तरह फिट होते हैं। मेजर ऑफेंडर्स, बड़े अपराध करने वाले। दूसरी ओर कुछ अपराधी बेहद गंभीर और खतरनाक अपराधों में लिप्त होते हैं, जैसे हत्या, बलात्कार या बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी। Samenow के अनुसार ये अपराधी आमतौर पर गहरी और स्थायी डीप सीटेड अपराधी सोच वाले होते हैं। वे कानूनों और सामाजिक मानदंडों को अपनी इच्छाओं के अनुसार बदलने का प्रयास करते हैं। द कॉमन ग्राउंड, समानता के आधार। भले ही अपराधी अपने अपराधों की गंभीरता में भिन्न हों, उनका मानसिक दृष्टिकोण, माइंडसेट समान होता है। वे सभी दूसरों के प्रति असंवेदनशील, इनसेंसिटिव होते हैं और अपने लाभ के लिए दूसरों का शोषण करते हैं। वे अपने कृत्यों के लिए तर्क खोजते हैं, खुद को दोष मुक्त मानते हैं और किसी भी परिस्थिति में अपने कार्यों को सही ठहराते हैं। यह मानसिकता एक निरंतरता पर होती है और हर अपराधी कहीं न कहीं इस श्रेणी में फिट बैठता है। The role of choices in criminality. Samenow बताते हैं कि हर अपराधी का व्यवहार चॉइस, चॉइस का परिणाम होता है। उनका तर्क है कि अपराधी परिस्थितियों का परिणाम नहीं होते, वे अपनी सोच और कार्यों के लिए जिम्मेदार होते हैं। चॉइस एंड एस्केलेशन, चॉइस और तीव्रता का बढ़ना। अपराधी शुरुआत छोटे अपराधों से करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वे अपने कार्यों के लिए तर्क विकसित करते जाते हैं और बिना पकड़े बच निकलते हैं, उनके अपराधों की तीव्रता बढ़ती जाती है। यह एक क्रमिक प्रक्रिया है जहां अपराधी छोटे अपराधों से शुरू होकर बड़े और अधिक गंभीर अपराधों की ओर बढ़ते हैं। चॉइस एंड कॉन्सिक्वेंसेस, चॉइस और परिणाम। Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधी को उसके कार्यों के परिणाम भुगतने चाहिए ताकि उन्हें अपनी जिम्मेदारी, रिस्पॉन्सिबिलिटी का एहसास हो। अपराधी की सोच को सुधारने का एकमात्र तरीका है कि उन्हें उनके गलत कार्यों के लिए जिम्मेदार ठहराया जाए। जब अपराधी यह समझने लगते हैं कि उनके कार्यों के परिणाम होते हैं, तो वे अपनी सोच में परिवर्तन ला सकते हैं। The myth of the reformed criminal. Samenow एक और महत्वपूर्ण बिंदु उठाते हैं, सुधारित अपराधी का मिथक, सुपरफिशियल चेंज, ऊपरी बदलाव। कुछ अपराधी सुधार की बात करते हैं और यह दावा करते हैं कि वे बदल गए हैं, लेकिन Samenow कहते हैं कि ये केवल सतही परिवर्तन, सुपरफिशियल चेंजेस होते हैं। असल में अपराधी की सोच में गहरी कोई बदलाव नहीं आता। वे केवल अपने शब्दों और व्यवहार में बदलाव दिखाकर समाज और कानून को चकमा देते हैं। इंडिकेटर्स ऑफ ट्रू चेंज, सच्चे बदलाव के संकेत। सच्चा सुधार तभी होता है जब अपराधी अपनी सोच और व्यवहार में बुनियादी परिवर्तन लाए। इसका अर्थ है कि वे अपनी अपराधी मानसिकता, criminal mindset को छोड़कर जिम्मेदार, ईमानदार और सहानुभूतिपूर्ण, एम्पैथेटिक सोच को अपनाएं। लगातार सतर्कता, Samenow कहते हैं कि अपराधी की मानसिकता में सच्चे बदलाव की पहचान तभी हो सकती है जब उसे लगातार मॉनिटर किया जाए और उसकी प्रगति पर नजर रखी जाए। The role of society in reinforcing the continuum. Samenow बताते हैं कि समाज का एक हिस्सा भी अपराधियों की मानसिकता को बढ़ावा देता है। एनेबलर्स इन सोसाइटी, समाज में बढ़ावा देने वाले लोग। कुछ लोग अपराधियों को बढ़ावा देते हैं, जैसे परिवार के सदस्य जो उन्हें बचाने की कोशिश करते हैं, या सामाजिक प्रणाली जो उन्हें उचित तरीके से जिम्मेदार नहीं ठहराती। यह अपराधी की मानसिकता को और मजबूत करता है। ब्रेकिंग द साइकिल, चक्र को तोड़ना। समाज को अपराधियों के प्रति सख्त होना चाहिए और उन्हें उनके कार्यों के लिए जवाबदेह ठहराना चाहिए। अगर समाज और सिस्टम अपराधियों को उनके कार्यों के परिणामों से बचाते रहेंगे तो अपराधियों की सोच में बदलाव लाना मुश्किल होगा। कंक्लूजन। चैप्टर 9 में Samenow इस बात पर जोर देते हैं कि अपराधी मानसिकता एक निरंतरता पर होती है और हर अपराधी किसी न किसी रूप में इस श्रेणी में आता है, चाहे अपराधी छोटे अपराध करते हों या बड़े, उनकी सोच और व्यवहार का तरीका समान होता है। Samenow ने इस अध्याय में इस बात पर जोर दिया है कि अपराधी की सोच में बदलाव संभव है, लेकिन इसके लिए गहरी आत्मजागरूकता, ईमानदारी और व्यवहार में स्थायी परिवर्तन की आवश्यकता होती है। बदलाव की यह प्रक्रिया कठिन और लंबी हो सकती है, लेकिन यह जरूरी है अगर हम एक सुरक्षित और न्यायपूर्ण समाज की ओर बढ़ना चाहते हैं। Chapter 10, the process of change, moving away from criminal thinking, introduction to the change process. इस अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों की मानसिकता को बदलने की प्रक्रिया पर ध्यान केंद्रित करते हैं। उन्होंने पहले के अध्यायों में बताया था कि अपराधियों की सोच में बदलाव आसान नहीं है, क्योंकि उनकी सोच गहराई से जमी होती है। चैप्टर 10 में Samenow बताते हैं कि बदलाव कैसे संभव है, लेकिन यह एक लंबी, कठिन और लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। इस बदलाव की प्रक्रिया में अपराधियों को उनकी पुरानी सोच को पहचानने, स्वीकार करने और उससे हटने की आवश्यकता होती है। Samenow के अनुसार यह बदलाव बाहरी परिस्थितियों से नहीं, बल्कि अपराधी के भीतर से शुरू होना चाहिए। अपराधी को अपनी सोच को बदलने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध होना चाहिए। Recognising the problematic thinking, acknowledgement, स्वीकार्यता। Samenow का कहना है कि अपराधी की सोच में बदलाव की प्रक्रिया का पहला कदम स्वीकार्यता है। अपराधी को सबसे पहले यह स्वीकार करना होगा कि उनकी सोच और व्यवहार समस्याग्रस्त हैं। अधिकांश अपराधी खुद को पीड़ित मानते हैं या अपने अपराधों के लिए बाहरी कारकों को दोष देते हैं। यह स्वीकृति का पहला चरण कठिन होता है क्योंकि अपराधियों के पास आत्म औचित्य, सेल्फ जस्टिफिकेशन का एक गहरा पैटर्न होता है। आइडेंटिफाइंग पैटर्न्स, पैटर्न की पहचान करना। अपराधियों को अपने सोचने और निर्णय लेने के पैटर्न पैटर्न की पहचान करनी होगी। Samenow ने इसे सोचने के त्रुटियां कहा है, जैसे कि दूसरों को दोष देना, त्वरित संतुष्टि की तलाश और निरंतर धोखे के माध्यम से लाभ प्राप्त करना। अपराधियों को यह समझना होगा कि उनका सोचने का तरीका बार-बार उनके बुरे फैसलों का कारण बनता है। ब्रेकिंग डाउन रैशनलाइजेशंस, तर्कों को तोड़ना। अपराधी अक्सर अपने गलत कार्यों को सही ठहराने के लिए तर्कों का निर्माण करते हैं। Samenow कहते हैं कि ये तर्क अपराधी की सोच को और जड़ बनाते हैं। बदलाव की प्रक्रिया में अपराधी को इन तर्कों को पहचान कर उन्हें तोड़ने की आवश्यकता होती है। उन्हें यह समझना होगा कि उनके तर्क केवल उनकी सोच को वैध ठहराने के लिए हैं, न कि वास्तविकता पर आधारित। Developing new thinking patterns, responsibility acceptance, जिम्मेदारी स्वीकार करना। Samenow बताते हैं कि बदलाव का एक महत्वपूर्ण हिस्सा ये है कि अपराधी अपनी गलतियों की जिम्मेदारी लें। इसके लिए उन्हें न केवल अपने अपराधों के परिणामों को समझना होगा, बल्कि यह भी समझना होगा कि उनका व्यवहार उन पर कैसे प्रभाव डालता है। यह समझ आत्म प्रतिबिंब, सेल्फ रिफ्लेक्शन के माध्यम से आती है। बिल्डिंग एम्पैथी, सहानुभूति का निर्माण करना। अपराधियों के सोचने के तरीके में आमतौर पर सहानुभूति की कमी होती है। Samenow के अनुसार सहानुभूति का विकास महत्वपूर्ण है ताकि अपराधी यह समझ सकें कि उनके कार्य दूसरों को कैसे प्रभावित करते हैं। ये उन्हें अपने कार्यों के प्रभाव के बारे में जागरूक करता है और उनकी सोच को बदलने के लिए प्रेरित कर सकता है। स्वयं नियंत्रण सीखना। अपराधी अक्सर आवेग में फैसले लेते हैं जो उन्हें और दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं। Samenow ने इस बारे में बात की है कि अपराधी को यह सिखाया जाना चाहिए कि वे अपने आवेगों को कैसे नियंत्रित करें और भावनात्मक रूप से तर्कसंगत निर्णय कैसे लें। बिल्डिंग ऑनेस्ट रिलेशनशिप्स, ईमानदार संबंधों का निर्माण करना। अपराधी अक्सर धोखा देने वाले संबंधों में संलग्न होते हैं। Samenow बताते हैं कि बदलाव की प्रक्रिया में अपराधी को यह सिखाया जाना चाहिए कि वे दूसरों के साथ ईमानदारी और भरोसे पर आधारित संबंध कैसे बनाएं। इससे उन्हें अपनी सोच और व्यवहार को वास्तविकता में बदलने में मदद मिलती है। Structured programs for rehabilitation, therapeutic communities, उपचारात्मक समुदाय। Samenow बताते हैं कि कुछ संगठित कार्यक्रम अपराधियों की सोच बदलने में सहायक हो सकते हैं। थेरेप्यूटिक कम्युनिटीज ऐसे वातावरण होते हैं जहां अपराधियों को उनकी सोच को चुनौती देने और बदलने के लिए मजबूर किया जाता है। इन कार्यक्रमों में अपराधियों को अपनी सोच और व्यवहार की जड़ें पहचानने और उन्हें सुधारने का अवसर मिलता है। कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी सीबीटी, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा। सीबीटी का उपयोग अपराधियों की विकृत सोच को बदलने में किया जाता है। इस प्रक्रिया में अपराधियों को उनके सोचने के तरीकों के बारे में जागरूक किया जाता है और उन्हें सकारात्मक सोच और व्यवहार में बदलने के लिए उपकरण दिए जाते हैं। स्किल बिल्डिंग वर्कशॉप्स, कौशल निर्माण कार्यशालाएं। इन कार्यशालाओं में अपराधियों को प्रभावी संवाद, समस्या समाधान और ट्रिगर प्रबंधन, ट्रिगर मैनेजमेंट जैसे महत्वपूर्ण कौशल सिखाए जाते हैं। ये कौशल उन्हें अपनी अपराधी मानसिकता से हटकर समाज में एक सकारात्मक सदस्य के रूप में योगदान करने में मदद करते हैं। Overcoming setbacks and resistance, handling resistance, प्रतिरोध का प्रबंधन। Samenow कहते हैं कि अधिकांश अपराधी परिवर्तन का विरोध करते हैं। यह प्रतिरोध स्वाभाविक होता है क्योंकि बदलाव की प्रक्रिया अपराधी की आत्म छवि को चुनौती देती है। इसीलिए उनके साथ काम करने वाले पेशेवरों को उनके प्रतिरोध को समझकर उसकी कार्य प्रणाली को पहचानना और उसको संभालना चाहिए। एड्रेसिंग सेटबैक्स, विफलताओं का समाधान। बदलाव के दौरान अपराधी कई बार वापस अपनी पुरानी सोच पर लौट सकते हैं। Samenow का कहना है कि यह प्रक्रिया का हिस्सा है और इसे विफलता के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, बल्कि इसे एक अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए जो अपराधी को यह समझने में मदद करता है कि वे कहाँ गलत हो गए। कंटिन्यूअस मॉनिटरिंग, लगातार निगरानी। Samenow ने इस बात पर जोर दिया है कि अपराधी की सोच में बदलाव को बनाए रखने के लिए निरंतर निगरानी की आवश्यकता होती है। परिवार, समुदाय और कानून प्रवर्तन संस्थाओं को यह सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करना चाहिए कि अपराधी अपनी सुधार प्रक्रिया के दौरान सही मार्ग पर हैं। कंक्लूजन। चैप्टर 10 में Stanton Samenow ने यह स्पष्ट किया कि अपराधियों की सोच में बदलाव एक धीमी, कठिन और निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। यह केवल बाहरी सुधार नहीं है, बल्कि आंतरिक परिवर्तन की आवश्यकता है। अपराधियों को अपनी सोच, विश्वास और निर्णय लेने की प्रक्रिया में गहराई से बदलाव लाना होगा। Samenow का यह मानना है कि अपराधियों को जिम्मेदारी, सहानुभूति और आत्मनियंत्रण जैसे गुणों को अपनाने की जरूरत है ताकि वे अपने अतीत से दूर एक नए और सकारात्मक जीवन की ओर बढ़ सकें। समाज और पुनर्वास कार्यक्रमों की भूमिका भी इस परिवर्तन को समर्थन देने और उसे बनाए रखने में महत्वपूर्ण होती है। यह अध्याय अपराधियों के साथ काम करने वाले पेशेवरों और सुधार कार्यक्रमों के लिए एक मार्गदर्शक के रूप में कार्य करता है। यह समझने में मदद करता है कि अपराधी की मानसिकता को कैसे प्रभावी ढंग से बदल सकते हैं। Chapter 11, the relapse factor, the battle with old patterns, introduction to relapse in criminal behaviour. इस अध्याय में Stanton Samenow अपराधियों के पुनः अपराध, रिलैप्स करने की प्रवृत्ति पर ध्यान केंद्रित करते हैं। उन्होंने कहा कि अपराधियों के लिए अपनी पुरानी मानसिकता और व्यवहार में वापस लौटने का खतरा हमेशा बना रहता है। हालाँकि बदलाव संभव है, लेकिन अपराधी के लिए अपने पुराने तरीके और विचारों में वापस फिसलना एक वास्तविक और चुनौतीपूर्ण समस्या है। Samenow के अनुसार आपराधिक मानसिकता का यह पुनरुत्थान, रिलैप्स, तब होता है जब एक अपराधी उस सोच और व्यवहार को अपनाने के लिए संघर्ष करता है जिसे उन्होंने सुधारने की कोशिश की है। यह अध्याय यह समझने में मदद करता है कि अपराधी क्यों और कैसे पुनः अपराध की स्थिति में आते हैं और इस समस्या से निपटने के लिए क्या किया जा सकता है। Understanding the relapse, what is relapse, पुनरुत्थान क्या है, रिलैप्स का अर्थ है कि एक अपराधी जो सुधार के पथ पर था, फिर से अपने पुराने अपराधी व्यवहार और सोच में लौट आता है। यह अक्सर अचानक नहीं होता, यह धीरे धीरे होता है क्योंकि अपराधी पहले छोटे विचारों और फैसलों से शुरू करते हैं जो धीरे धीरे बड़े गलत कदमों की ओर ले जाते हैं। The trigger points trigger points Samenow बताते हैं कि कुछ परिस्थितियां, लोग या भावनाएं अपराधी को उसकी पुरानी सोच की ओर धकेल सकते हैं। ये ट्रिगर पॉइंट्स ट्रिगर पॉइंट्स हो सकते हैं जैसे कि तनाव, व्यक्तिगत असफलता, नकारात्मक साथियों का दबाव या निराशा। अपराधी को यह सीखना होगा कि कैसे इन ट्रिगर पॉइंट्स को पहचानें और उनसे प्रभावी ढंग से निपटें। पुराने सोच के पैटर्न पुराने सोच के पैटर्न जैसे तुरंत संतुष्टि की तलाश, दूसरों को दोष देना और नियमों को तोड़ने की इच्छा अपराधी के दिमाग में गहराई से बसे रहते हैं। ये पैटर्न मुश्किल परिस्थितियों में फिर से उभर सकते हैं, खासकर जब अपराधी अपने आप को चुनौतीपूर्ण स्थिति में पाते हैं। रैशनलाइजेशन एंड जस्टिफिकेशन, तर्कसंगतता और औचित्य। अपराधी रिलैप्स के दौरान अपने पुराने तरीकों को उचित ठहराने के लिए तर्कसंगतता, रैशनलाइजेशन का उपयोग करते हैं। वे सोच सकते हैं कि बस एक बार करने से कुछ नहीं होगा या इससे मुझे अच्छा लगेगा और कोई नुकसान नहीं होगा। इस प्रकार की सोच एक स्लिपरी स्लोप का निर्माण करती है जो उन्हें एक बार फिर से अपराध की दुनिया में खींच सकती है। Preventing and managing relapse, continuous self assessment, लगातार आत्ममूल्यांकन। Samenow बताते हैं कि अपराधियों को लगातार अपने व्यवहार और सोच का आत्ममूल्यांकन करना चाहिए। यह जागरूकता उन्हें यह पहचानने में मदद करती है कि कब वे पुराने पैटर्न में लौटने वाले हैं। उन्हें अपने विचारों और भावनाओं को नियमित रूप से जांचना चाहिए और स्वयं से पूछना चाहिए कि क्या वे सकारात्मक दिशा में सोच रहे हैं या नहीं। सपोर्ट सिस्टम्स, समर्थन प्रणाली। अपराधियों को सकारात्मक परिवर्तन बनाए रखने के लिए समर्थन की आवश्यकता होती है। सहायक परिवार, सलाहकार और उपचारात्मक समुदाय, थेरेप्यूटिक कम्युनिटीज उन्हें प्रोत्साहित कर सकते हैं और सही दिशा में मार्गदर्शन कर सकते हैं। यह समर्थन उन्हें रिलैप्स की स्थिति में आने से रोक सकता है। लर्निंग न्यू कोपिंग मैकेनिज्म्स, नए निपटने के तंत्र सीखना। अपराधियों को सिखाया जाना चाहिए कि वे तनाव, असफलता और निराशा जैसे भावनात्मक ट्रिगर का सामना कैसे करें। इसके लिए मनोवैज्ञानिक परामर्श, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा सीबीटी और जीवन कौशल कार्यशालाएं, लाइफ स्किल्स वर्कशॉप्स अपराधियों को स्वस्थ तरीके से अपनी भावनाओं, लर्निंग न्यू कोपिंग मैकेनिज्म्स, नए निपटने के तंत्र सीखना। अपराधियों को सिखाया जाना चाहिए कि वे तनाव, असफलता और निराशा जैसे भावनात्मक ट्रिगर का सामना कैसे करें। इसके लिए मनोवैज्ञानिक परामर्श, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा सीबीटी और जीवन कौशल कार्यशालाएं, लाइफ स्किल्स वर्कशॉप्स अपराधियों को स्वस्थ तरीके से अपनी भावनाओं और आवेगों को प्रबंधित करने में मदद कर सकती हैं। अकाउंटेबिलिटी, जवाबदेही। Samenow जोर देते हैं कि अपराधियों को अपनी प्रगति के प्रति जवाबदेह रहना चाहिए। यह जवाबदेही विभिन्न रूपों में हो सकती है, जैसे अभिभावकों के साथ नियमित चेक इन, सलाहकार के साथ सत्र या समूह समर्थन कार्यक्रम। यह न केवल अपराधियों को जिम्मेदार ठहराता है, बल्कि उन्हें सही मार्ग पर बने रहने में भी मदद करता है। Dealing with relapse, understanding relapse is part of the process. समझना कि पुनरुत्थान प्रक्रिया का हिस्सा है। Samenow का कहना है कि पुनरुत्थान को अंतिम असफलता के रूप में नहीं देखा जाना चाहिए, बल्कि इसे एक संकेत के रूप में देखा जाना चाहिए कि सुधार की प्रक्रिया में कुछ और काम करने की आवश्यकता है। इसे एक सीखने के अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए। रीइवैल्यूएटिंग गोल्स एंड स्ट्रैटेजीज, लक्ष्यों और रणनीतियों का पुनर्मूल्यांकन। जब रिलैप्स होता है तो अपराधियों और उनके सलाहकारों को उनके लक्ष्यों और रणनीतियों का पुनर्मूल्यांकन करना चाहिए। उन्हें यह देखना चाहिए कि कहाँ कमी थी और आगे बढ़ने के लिए क्या बदलाव आवश्यक हैं। करना। कई बार रिलैप्स का कारण गहरे व्यक्तिगत, भावनात्मक या मनोवैज्ञानिक मुद्दे हो सकते हैं जिन्हें अनदेखा किया गया है। Samenow कहते हैं कि इन मुद्दों को संबोधित करना और उन पर काम करना आवश्यक है ताकि अपराधी अपनी पुरानी सोच और व्यवहार से पूरी तरह से छुटकारा पा सके। कंक्लूजन। चैप्टर 11 में Stanton Samenow ने रिलैप्स के विषय को विस्तार से समझाया है, यह बताते हुए कि यह सुधार की प्रक्रिया का एक स्वाभाविक हिस्सा हो सकता है, लेकिन इसे रोकने के लिए सावधानीपूर्वक योजना, जागरूकता और समर्थन की आवश्यकता होती है। अपराधी के लिए रिलैप्स की संभावना को कम करने का मतलब है कि वे लगातार आत्मजागरूक रहें, समर्थन मांगें और अपनी सोच के पैटर्न पर काम करते रहें। Samenow का यह मानना है कि अपराधियों को यह समझना चाहिए कि सुधार एक एक बार का कार्य नहीं है, बल्कि एक चलती हुई प्रक्रिया है जिसे लगातार प्रयास, समर्थन और आत्मजिम्मेदारी के साथ बनाए रखना चाहिए। रिलैप्स को एक अवसर के रूप में देखा जाना चाहिए जो अपराधी को आत्मसमझ और सुधार के मार्ग पर आगे बढ़ने में मदद कर सकता है। यह अध्याय पाठकों को समझाता है कि अपराधियों को उनकी पुरानी सोच से हटाने का काम कितना कठिन और जटिल होता है, लेकिन यह संभव है यदि सही दृष्टिकोण और संसाधनों का उपयोग किया जाए। अध्याय बारह, परिवार और दोस्तों की भूमिका पुनर्वास में। Introduction to the influence of family and friends. अध्याय बारह में Stanton Samenow अपराधियों के पुनर्वास में परिवार और दोस्तों की भूमिका पर गहराई से चर्चा करते हैं। उन्होंने कहा कि अपराधियों के जीवन में उनके परिवार और दोस्त बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि वे उनकी सोच, व्यवहार और जीवन के चुनावों पर गहरा प्रभाव डालते हैं। लेकिन यह प्रभाव सकारात्मक भी हो सकता है और नकारात्मक भी। Samenow के अनुसार परिवार और दोस्तों के समर्थन से अपराधी का जीवन बदल सकता है, लेकिन अगर ये लोग खुद सहनिर्भर, कोडिपेंडेंट या गलत सोच वाले हैं, तो वे अपराधी के सुधार के रास्ते में बाधा बन सकते हैं। इस अध्याय का उद्देश्य यह समझना है कि किस प्रकार परिवार और दोस्तों की भूमिका को सकारात्मक तरीके से गढ़ा जा सकता है ताकि अपराधी के पुनर्वास की प्रक्रिया सफल हो। Understanding the impact of family dynamics, परिवार की गतिशीलता का प्रभाव। पॉजिटिव इन्फ्लुएंस ऑफ फैमिली, परिवार का सकारात्मक प्रभाव। जब परिवार अपराधी के साथ सही तरीके से खड़ा रहता है और उसे सुधार के लिए प्रोत्साहित करता है, तो यह सकारात्मक परिणाम ला सकता है। समर्थन, मार्गदर्शन और प्रोत्साहन अपराधी को यह एहसास दिलाते हैं कि वे अकेले नहीं हैं और उनके पास एक मजबूत सहारा है। नेगेटिव इन्फ्लुएंस ऑफ फैमिली, परिवार का नकारात्मक प्रभाव। सेमेनो बताते हैं कि कई बार अपराधी का परिवार स्वयं डिसफंक्शनल होता है, जिसमें गलत आदतें, अत्यधिक आलोचना या सहनिर्भरता शामिल हो सकती है। ऐसे परिवार अपराधी के सुधार में बाधा बनते हैं और उसकी सोच को और भी विकृत कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, एक ऐसा परिवार जो हिंसा को स्वीकार करता है या अपराधी के व्यवहार को उचित ठहराता है, अपराधी के सुधार की संभावना को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। इनेबलिंग बिहेवियर, सक्षम बनाने वाला व्यवहार। कुछ परिवार अपराधी के आपराधिक व्यवहार को बिना जाने समझे सक्षम कर सकते हैं। उदाहरण के लिए, वे उसकी गलतियों को माफ करते हैं, उन पर पर्दा डालते हैं या उन्हें तर्कसंगत ठहराते हैं। यह इनेबलिंग बिहेवियर अपराधी के सुधार के रास्ते में सबसे बड़ी बाधाओं में से एक है। Family as a motivator for change, परिवर्तन के लिए परिवार एक प्रेरक के रूप में। परिवार अपराधी के लिए एक महत्वपूर्ण प्रेरक बन सकता है अगर वे अपराधी को सुधार के रास्ते पर आगे बढ़ने के लिए समर्थन दें। आर्थिक सहायता, भावनात्मक समर्थन और मार्गदर्शन ऐसे कारक हो सकते हैं जो अपराधी को सकारात्मक जीवन के विकल्प चुनने के लिए प्रोत्साहित करते हैं। पुनर्वास में दोस्तों की भूमिका, सकारात्मक साथियों का प्रभाव। सेमेनो का कहना है कि अच्छे दोस्त अपराधी के सुधार में बहुत मदद कर सकते हैं। सकारात्मक साथियों का समर्थन, प्रेरणा और मार्गदर्शन अपराधी को उसके पुराने रास्तों से दूर रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। ऐसे दोस्त जो खुद एक स्वस्थ और सकारात्मक जीवन जी रहे हैं, वे एक अपराधी को सही दिशा में खींच सकते हैं। नकारात्मक साथियों का प्रभाव। अपराधी अक्सर उन्हीं दोस्तों के समूह से जुड़े होते हैं जो आपराधिक गतिविधियों में संलिप्त होते हैं। ऐसे दोस्तों का प्रभाव अपराधी को सुधारने के बजाय उसे पुनः अपराध की ओर ले जा सकता है। सेमनाओ ने बताया है कि आपराधिक समूह अपराधी को अपने पुराने जीवन में वापस खींचने के लिए भावनात्मक, सामाजिक या आर्थिक दबाव डाल सकते हैं। Breaking away from toxic relationships, विषाक्त संबंधों से दूर रहना। सेमेनो बताते हैं कि अपराधी को अपने पुराने और आपराधिक दोस्तों से दूरी बनानी चाहिए ताकि वे अपनी नई जीवन शैली और सकारात्मक सोच को बनाए रख सकें। लेकिन ये आसान नहीं होता क्योंकि पुराने दोस्तों का भावनात्मक खिंचाव और सामाजिक दबाव अपराधी को वापस खींचने का प्रयास कर सकता है। बिल्डिंग न्यू सपोर्टिव रिलेशनशिप्स, नए सहायक संबंधों का निर्माण। अपराधी के लिए सबसे महत्वपूर्ण कदम नए सहायक और सकारात्मक रिश्तों का निर्माण करना है। ये रिश्ते उन्हें नए आदर्शों मूल्यों और जीवन शैली को अपनाने में मदद कर सकते हैं। समूह चिकित्सा सत्र, पुनर्वास कार्यक्रम और समुदाय आधारित समर्थन समूह अपराधियों को उनके पुराने संबंधों से दूर रहने और नए अधिक सहायक समुदाय का हिस्सा बनने में मदद कर सकते हैं। Families and friends to support rehabilitation, पुनर्वास का समर्थन करने के लिए परिवार और दोस्तों की रणनीतियां। एनकरेजिंग ऑनेस्ट कम्युनिकेशन, ईमानदार संचार को प्रोत्साहित करना। परिवार और दोस्तों को अपराधी के साथ ईमानदार और खुला संवाद करना चाहिए। उन्हें अपराधी के साथ उसकी भावनाओं, संघर्षों और जरूरतों पर चर्चा करनी चाहिए। यह खुलापन अपराधी को अपने अंदर के डर और चिंताओं को व्यक्त करने में मदद कर सकता है, जिससे उसकी पुनर्वास की प्रक्रिया में तेजी आ सकती है। सेटिंग क्लियर बाउंड्रीज, स्पष्ट सीमाएं निर्धारित करना। परिवार और दोस्तों को अपने व्यवहार के लिए अपराधी के प्रति स्पष्ट सीमाएं निर्धारित करनी चाहिए। यह न केवल अपराधी को उसके व्यवहार की जिम्मेदारी लेने के लिए प्रोत्साहित करता है, बल्कि यह उनके लिए एक स्पष्ट संदेश भी भेजता है कि कोई भी सहनिर्भरता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। सीकिंग प्रोफेशनल गाइडेंस, पेशेवर मार्गदर्शन की तलाश करना। अपराधियों के परिवार और दोस्तों को पुनर्वास विशेषज्ञों, काउंसलर्स और मनोवैज्ञानिकों की मदद लेनी चाहिए ताकि वे अपराधी की मदद कैसे करें इसके बारे में सही जानकारी प्राप्त कर सकें। मनोचिकित्सा और काउंसलिंग सत्र अपराधियों के साथ साथ उनके परिवारों के लिए भी महत्वपूर्ण हो सकते हैं। क्रिएटिंग अ सपोर्टिव एनवायरनमेंट, एक सहायक वातावरण बनाना। घर का वातावरण सकारात्मक और सहायक होना चाहिए। किसी भी प्रकार की नकारात्मकता, आलोचना या आपराधिक प्रवृत्ति के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। परिवार और दोस्तों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि अपराधी को एक ऐसा वातावरण मिले जो उसे सुधारने के लिए प्रेरित करे। कंक्लूजन। चैप्टर 12 में Stanton Samenow ने इस बात पर गहराई से प्रकाश डाला है कि अपराधियों के सुधार में परिवार और दोस्तों की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण है। यह न केवल अपराधी के जीवन को बेहतर बनाने का काम करता है, बल्कि समाज में एक सकारात्मक बदलाव लाने की भी क्षमता रखता है। सामेनो ने जोर दिया कि अपराधियों के सुधार की प्रक्रिया में परिवार और दोस्तों को एक सक्रिय और सकारात्मक भूमिका निभानी चाहिए। अगर वे खुद को सशक्त और जागरूक रखते हैं तो वे अपराधी की मदद कर सकते हैं, उसकी सोच को बदल सकते हैं और उसे समाज का एक जिम्मेदार नागरिक बनने की दिशा में मार्गदर्शन कर सकते हैं। अंत में यह अध्याय एक महत्वपूर्ण संदेश देता है कि अपराधियों का सुधार सिर्फ उनके अकेले के प्रयास का परिणाम नहीं होता। यह एक सामूहिक प्रयास का परिणाम होता है जिसमें उनके परिवार, दोस्त और समाज के अन्य सदस्य भी शामिल होते हैं। अध्याय तेरह, अपराधी व्यक्तित्व और पदार्थ शोषण। आपराधिकता और पदार्थ शोषण की शुरुआत। समेनो आपराधिक व्यक्तित्व और नशे की लत के बीच की जटिल कड़ी का विश्लेषण करते हैं। वह इस धारणा को चुनौती देते हैं कि अपराधी नशे की लत के कारण अपराध करते हैं। इसके बजाय सामनो बताते हैं कि अपराधी पहले से ही आपराधिक मानसिकता के होते हैं और नशे की लत उनके आपराधिक व्यवहार का सिर्फ एक विस्तार है। इस अध्याय में यह समझाने का प्रयास किया गया है कि कैसे आपराधिक सोच नशे की लत की ओर ले जाती है और इसके विपरीत कैसे नशे की लत आपराधिक प्रवृत्तियों को बढ़ा सकती है। Samenow का मुख्य तर्क यह है कि मादक पदार्थों के दुरुपयोग, सब्सटेंस अब्यूज और आपराधिक व्यवहार, criminal behavior के बीच का संबंध सहजीवी, सिम्बायोटिक होता है, एक दूसरे को बढ़ावा देता है और समर्थन करता है। अपराधी अक्सर नशे का सहारा लेते हैं, लेकिन यह उनके आपराधिक स्वभाव का परिणाम होता है, न कि कारण। Understanding the criminal's relationship with substance abuse, अपराधी का नशे के साथ संबंध को समझना। Substance abuse as a symptom, not a cause. नशे की लत एक लक्षण है, कारण नहीं। Samenow कहते हैं कि नशे की लत आपराधिक व्यक्तित्व का परिणाम है, न कि उसकी वजह। बहुत से लोग मानते हैं कि नशे की लत अपराध का कारण होती है, लेकिन Samenow इसके विपरीत मानते हैं। अपराधी पहले से ही अनैतिक, स्वार्थी और गैर जिम्मेदाराना सोच के होते हैं और नशे की लत उनके इसी स्वभाव का विस्तार है। Drugs as a tool for criminal behaviour, अपराधी व्यवहार के लिए एक साधन के रूप में मादक पदार्थ। कई अपराधी मादक पदार्थों का उपयोग अपने आपराधिक कार्यों को करने के लिए एक साधन के रूप में करते हैं। वे नशे का उपयोग न केवल अपनी अंतरात्मा को दबाने के लिए करते हैं, बल्कि अपनी आक्रामकता, हिम्मत और शक्ति की भावना को बढ़ाने के लिए भी करते हैं। उदाहरण के लिए, एक लुटेरा लूट के समय खुद को अधिक निडर महसूस करने के लिए नशे का सेवन कर सकता है। The choice of substance abuse, नशे की लत का चुनाव। Samenow स्पष्ट करते हैं कि अपराधी नशे की लत के लिए चुनाव करते हैं। यह उनके स्वभाव का हिस्सा है। वो जल्दी से तृप्ति पाने के लिए जोखिम भरे और आत्मक्षयकारी विकल्प चुनते हैं। इस प्रकार नशा केवल उनकी आपराधिक मानसिकता को पूरा करने का एक तरीका है। वे इसे मौज मस्ती, जश्न मनाने या वास्तविकता से बचने के साधन के रूप में देखते हैं। अपराधी अक्सर अपने आपराधिक व्यवहार को सही ठहराने के लिए नशे की लत का सहारा लेते हैं। वे कहते हैं कि वे नशे में थे और इसलिए वो अपने होश में नहीं थे, लेकिन Samenow इस तर्क को खारिज करते हैं। उन्होंने पाया कि अपराधी अक्सर जानते हैं कि वे क्या कर रहे हैं और जानबूझकर अपने नशे का उपयोग एक बहाने के रूप में करते हैं। Substance abuse treatment and criminal rehabilitation, नशे की लत का उपचार और अपराधी पुनर्वास। Limitations of traditional substance abuse programs, पारंपरिक नशा मुक्ति कार्यक्रमों की सीमाएँ। पारंपरिक नशा मुक्ति कार्यक्रम अक्सर यह मानते हैं कि नशे की लत किसी भी अन्य मानसिक स्वास्थ्य समस्या की तरह होती है, जिसे चिकित्सा और सलाह से ठीक किया जा सकता है। लेकिन Samenow का तर्क है कि जब अपराधियों की बात आती है तो ये कार्यक्रम आमतौर पर असफल होते हैं, क्योंकि वे अपराधी की मूल आपराधिक मानसिकता को नहीं समझते। नीड फॉर कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग, संज्ञानात्मक पुनर्गठन की आवश्यकता। Samenow कहते हैं कि अपराधियों को केवल नशे की लत के लिए नहीं, बल्कि उनकी पूरी सोच और दृष्टिकोण को बदलने के लिए मदद की आवश्यकता है। यह संज्ञानात्मक पुनर्गठन, कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग के माध्यम से संभव है, जो अपराधी की मूल सोच प्रक्रिया को बदलने पर ध्यान केंद्रित करता है। Integrating substance abuse treatment with criminal rehabilitation, नशा मुक्ति उपचार और आपराधिक पुनर्वास का एकीकरण। Samenow का सुझाव है कि नशा मुक्ति उपचार को आपराधिक पुनर्वास के साथ एकीकृत किया जाना चाहिए। अपराधियों को यह सिखाना जरूरी है कि उनकी आपराधिक प्रवृत्ति और नशे की लत एक ही सोच की उपज है। जब तक वे अपनी सोच को नहीं बदलते, तब तक उनका नशे से मुक्त होना भी असंभव होगा। अकाउंटेबिलिटी एंड रेस्पॉन्सिबिलिटी, जवाबदेही और जिम्मेदारी। अपराधियों को अपने व्यवहार के लिए पूरी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। उन्हें यह स्वीकार करना होगा कि नशा और अपराध दोनों उनके अपने चुनावों का परिणाम है। Samenow जोर देते हैं कि अपराधियों को अपनी गलतियों की जिम्मेदारी लेने के लिए प्रोत्साहित किया जाना चाहिए, न कि नशे की लत को एक बहाने के रूप में इस्तेमाल करने दिया जाए। Challenges in treating criminals with substance abuse issues, नशे की लत वाले अपराधियों के इलाज में चुनौतियां। परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध। अपराधी अक्सर अपनी मानसिकता को बदलने के लिए तैयार नहीं होते। नशे की लत का इस्तेमाल वे अपनी आपराधिक गतिविधियों को जारी रखने के लिए एक सहूलियत के रूप में करते हैं। इसलिए जब उन्हें उपचार के लिए भेजा जाता है तो वे इसका विरोध करते हैं और अक्सर कार्यक्रम को छोड़ देते हैं या उसकी उपेक्षा करते हैं। मैनिपुलेशन ऑफ ट्रीटमेंट प्रोग्राम्स, उपचार कार्यक्रमों का दुरुपयोग। Samenow बताते हैं कि अपराधी अक्सर नशा मुक्ति कार्यक्रमों का दुरुपयोग करते हैं। वे इसे न्याय प्रणाली के साथ खेल खेलने के लिए एक उपकरण के रूप में उपयोग कर सकते हैं, जहां वे यह दिखाते हैं कि वे सुधर रहे हैं, जबकि वास्तव में उनका उद्देश्य केवल सजा से बचना होता है। कोअकरेंस ऑफ मल्टीपल डिसऑर्डर्स, कई विकारों का सह अस्तित्व। अपराधियों में न केवल नशे की लत होती है, बल्कि के सोसियो भी हो सकी है जो वो को और भी जेल वो दिव सावजाई वो अपराधियों में न केवल नशे की लत होती है, बल्कि के सोसियो भी हो सकी है जो वो को और भी जेल वो दिव सावजाई वो के रियो तजु वाओ अब्रायो के साथ सह अस्तित्व में हो सकते हैं, जिससे उपचार और पुनर्वास में और भी कठिनाई होती है। कंक्लूजन, चैप्टर 13 का निष्कर्ष ये है कि नशे की लत और आपराधिकता का गहरा और जटिल संबंध होता है। Samenow ने इस विचार को खारिज कर दिया कि नशे की लत ही आपराधिक व्यवहार का कारण है। इसके बजाय उन्होंने यह दिखाया कि आपराधिक मानसिकता ही नशे की लत की ओर ले जाती है। नशा अपराधी की आपराधिक सोच का विस्तार मात्र है।
Samenow का तर्क है कि एक सफल पुनर्वास प्रक्रिया के लिए न केवल नशे की लत पर ध्यान केंद्रित करना चाहिए, बल्कि अपराधी की संपूर्ण मानसिकता को भी बदलना चाहिए। अपराधियों को अपनी सोच, दृष्टिकोण और निर्णय लेने की प्रक्रिया में मूलभूत बदलाव करने की आवश्यकता होती है। अंत में इस अध्याय का संदेश स्पष्ट है। अपराधियों के पुनर्वास के लिए केवल नशा मुक्ति पर्याप्त नहीं है, यह उनकी पूरी मानसिकता को पुनर्निर्मित करने का प्रयास होना चाहिए। Chapter 14, treatment of the criminal personality, introduction to treating criminal personalities. अध्याय चौदह में Stanton Samenow अपराधी व्यक्तित्व के उपचार ट्रीटमेंट पर गहराई से चर्चा करते हैं। वे यह स्पष्ट करते हैं कि अपराधियों को बदलना आसान नहीं होता, क्योंकि उनकी आपराधिक सोच, criminal थिंकिंग, उनकी पहचान का हिस्सा बन जाती है। Samenow के अनुसार अपराधियों का उपचार तब तक प्रभावी नहीं हो सकता जब तक कि उनकी सोच, दृष्टिकोण और मान्यताओं में मूलभूत परिवर्तन न लाए जाएं। इस अध्याय में Samenow यह बताते हैं कि अपराधियों का उपचार क्यों मुश्किल है, इसके लिए कौन सी तकनीकें काम कर सकती हैं और क्यों अपराधियों के साथ काम करने वाले पेशेवरों को विशेष रणनीतियों की आवश्यकता होती है। इन ट्रीटिंग criminals, अपराधियों इन ट्रीटिंग criminals, अपराधियों के उपचार में चुनौतियां। Deep rooted criminal thinking patterns, गहरे जड़ें जमाए आपराधिक सोच के पैटर्न। Samenow बताते हैं कि अपराधियों के लिए आपराधिक सोच उनके व्यक्तित्व का एक अभिन्न हिस्सा बन जाती है। उनके विचार गहरे बैठे होते हैं और वे अपराध करने के लिए तार्किक और औचित्यपूर्ण कारण गढ़ लेते हैं। ये सोच के पैटर्न इतनी गहराई तक पहुंच चुके होते हैं कि उन्हें बदलना बेहद मुश्किल हो जाता है। डिनायल एंड मैनिपुलेशन, इनकार और हेरफेर। अपराधी अक्सर यह मानने से इनकार करते हैं कि उन्हें कोई समस्या है या उन्हें बदलने की जरूरत है। वे अक्सर थेरेपिस्ट और अन्य पेशेवरों को धोखा देने के लिए हेरफेर का सहारा लेते हैं। ये दिखाने का प्रयास करते हैं कि वे सुधार कर रहे हैं, जबकि वास्तव में वे केवल अपनी आपराधिक गतिविधियों को छिपाने का प्रयास कर रहे होते हैं। रेजिस्टेंस टू चेंज, परिवर्तन के प्रति प्रतिरोध। अपराधी परिवर्तन का विरोध करते हैं क्योंकि उनकी आपराधिक सोच उन्हें शक्ति और नियंत्रण का एहसास कराती है। Samenow बताते हैं कि वे नहीं चाहते कि कोई उन्हें बताए कि उन्हें अपनी सोच बदलने की जरूरत है। वे अक्सर अपनी गलतियों के लिए दूसरों को दोष देते हैं और खुद को जिम्मेदार नहीं मानते। इफेक्टिव अप्रोचेस टू ट्रीटमेंट, उपचार के प्रभावी दृष्टिकोण। कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी सीबीटी, संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा। Samenow का सुझाव है कि आपराधिक मानसिकता को बदलने के लिए संज्ञानात्मक व्यवहार चिकित्सा सीबीटी सबसे प्रभावी तरीका है। सीबीटी अपराधी को उनकी आपराधिक सोच और गलत धारणाओं को पहचानने और चुनौती देने में मदद करता है। इस दृष्टिकोण के माध्यम से अपराधी सीख सकते हैं कि उनकी सोच कैसे उनके आपराधिक व्यवहार का नेतृत्व करती है और इसे कैसे बदला जा सकता है। अकाउंटेबिलिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, जवाबदेही और जिम्मेदारी। Samenow जोर देते हैं कि अपराधियों को अपनी सोच और व्यवहार के लिए पूरी जिम्मेदारी लेनी चाहिए। उन्हें अपने अपराधों को सही ठहराने या दूसरों को दोष देने के बजाय अपनी गलतियों को स्वीकार करना चाहिए। यह प्रक्रिया लंबी और कठिन होती है, लेकिन यह आपराधिक सोच को बदलने के लिए आवश्यक है। गहन और दीर्घकालिक कार्यक्रम। अपराधियों के उपचार के लिए गहन और दीर्घकालिक कार्यक्रमों की आवश्यकता होती है। संक्षिप्त हस्तक्षेप, ब्रीफ इंटरवेंशंस, आमतौर पर अपर्याप्त होते हैं क्योंकि आपराधिक सोच की गहराई को बदलने में समय लगता है। सेमनो यह भी सुझाव देते हैं कि उपचार के दौरान अपराधियों को लगातार निगरानी और मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। स्ट्रक्चर्ड एनवायरनमेंट्स, संरचित वातावरण। एक संरचित वातावरण, जैसे कि एक सुधार गृह या पुनर्वास केंद्र, अपराधियों के उपचार के लिए आवश्यक होता है। ऐसे वातावरण में अपराधी बाहरी दुनिया से कुछ हद तक अलग रहते हैं और उन्हें अपनी आपराधिक सोच और व्यवहार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए मजबूर किया जाता है। ये संरचित सेटिंग्स उन्हें अपराध मुक्त जीवन के लिए आवश्यक कौशल विकसित करने में मदद करती हैं। लगातार और प्रत्यक्ष संवाद। उपचार के दौरान पेशेवरों को अपराधियों के साथ लगातार और स्पष्ट संवाद बनाए रखना चाहिए। सेमनाव बताते हैं कि अपराधी अक्सर भ्रमित करने वाले और हेरफेर करने वाले होते हैं, इसलिए उपचारकर्ता को उनकी रणनीतियों को समझना और उनका मुकाबला करना चाहिए। उन्हें अपराधी की सोच में किसी भी परिवर्तन के लिए सतर्क रहना चाहिए और आवश्यकता पड़ने पर तुरंत प्रतिक्रिया देनी चाहिए। विशेष विचार, व्यक्तिगत उपचार योजनाएं योजनाएं। हर अपराधी अलग होता है और उनके उपचार की योजना भी व्यक्तिगत होनी चाहिए। सेमनाओ बताते हैं कि एक आकार सभी पर फिट बैठता है। वन साइज फिट्स ऑल दृष्टिकोण काम नहीं करता है। उपचारकर्ता को अपराधी के विशिष्ट पैटर्न, सोच और व्यवहार को समझकर एक व्यक्तिगत योजना बनानी चाहिए। एड्रेसिंग को-ऑकरिंग डिसऑर्डर्स, सह अस्तित्व विकारों का समाधान। कई अपराधियों के साथ साथ अन्य मानसिक स्वास्थ्य समस्याएं भी होती हैं, जैसे कि अवसाद, चिंता या व्यक्तित्व विकार। इन सह अस्तित्व वाले विकारों का भी उपचार के दौरान समाधान किया जाना चाहिए। सेमनाओ जोर देते हैं कि संपूर्ण दृष्टिकोण, होलिस्टिक अप्रोच आवश्यक होता है, जो आपराधिक सोच के साथ साथ इन मानसिक स्वास्थ्य समस्याओं को भी संबोधित करे। कंटिन्यूअल असेसमेंट एंड अडेप्टेशन, निरंतर मूल्यांकन और अनुकूलन। उपचार एक स्थिर प्रक्रिया नहीं होती, इसे लगातार आकलन और समायोजन की आवश्यकता होती है। उपचारकर्ता को नियमित रूप से यह मूल्यांकन करना चाहिए कि क्या काम कर रहा है और क्या नहीं, और फिर आवश्यकता के अनुसार अपने दृष्टिकोण में बदलाव करना चाहिए। Engagement of family and community, परिवार और समुदाय की भागीदारी। सामनो इस बात पर भी जोर देते हैं कि अपराधियों के उपचार में परिवार और समुदाय का समर्थन महत्वपूर्ण होता है। उन्हें यह समझना चाहिए कि उनके कार्यों का प्रभाव केवल खुद पर ही नहीं, बल्कि उनके आसपास के लोगों पर भी पड़ता है। परिवार और समुदाय के समर्थन से अपराधी अपनी सोच और व्यवहार में बदलाव लाने के लिए अधिक प्रेरित हो सकते हैं। कंक्लूजन, अध्याय चौदह का निष्कर्ष यह है कि आपराधिक व्यक्तित्व का उपचार एक जटिल और चुनौतीपूर्ण प्रक्रिया है। साइमनो के अनुसार यह समझना आवश्यक है कि आपराधिक सोच केवल एक व्यवहारिक समस्या नहीं है जिसे सरल तरीकों से हल किया जा सकता है। इसके बजाय यह एक गहरी मानसिकता की समस्या है जिसे बदलने के लिए व्यापक, गहन और दीर्घकालिक प्रयासों की आवश्यकता होती है। अपराधियों को सफलतापूर्वक बदलने के लिए उपचारकर्ताओं को उनकी सोच के पैटर्न को समझना, चुनौती देना और उन्हें एक नए तरीके से सोचने के लिए प्रशिक्षित करना होगा। यह प्रक्रिया आसान नहीं होती, लेकिन Samenow का मानना है कि सही दृष्टिकोण के साथ आपराधिक मानसिकता को बदला जा सकता है और अपराधी एक रचनात्मक जीवन की दिशा में अग्रसर हो सकते हैं। Chapter 15 prevention of criminal behaviour, introduction to prevention of criminal behaviour. अध्याय 15 में Stanton Samenow ने आपराधिक व्यवहार की रोकथाम, प्रिवेंशन पर ध्यान केंद्रित किया है। यह अध्याय उन उपायों पर चर्चा करता है जिनके माध्यम से हम आपराधिक गतिविधियों को रोक सकते हैं और क्यों यह महत्वपूर्ण है कि हम इन उपायों को लागू करने से पहले आपराधिक सोच की प्रकृति को समझें। Samenow के अनुसार रोकथाम का उद्देश्य केवल अपराधों को कम करना नहीं है, बल्कि यह सुनिश्चित करना है कि भविष्य में अपराधियों की सोच और व्यवहार को कैसे बदला जाए ताकि अपराध की संभावना को न्यूनतम किया जा सके। Understanding the roots of criminal behaviour, आपराधिक व्यवहार की जड़ें समझना। criminal thinking patterns, आपराधिक सोच के पैटर्न। Samenow के अनुसार आपराधिक सोच की पहचान और समझ ही रोकथाम का पहला कदम है। अपराधी अपनी सोच में विशिष्ट पैटर्न विकसित करते हैं, जैसे कि दूसरों को दोष देना, स्वार्थी दृष्टिकोण और कानून और नैतिकता की अनदेखी करना। इन सोच के पैटर्न को समझने से यह संभव हो सकता है कि सही समय पर हस्तक्षेप, इंटरवेंशन किया जा सके। अर्ली आइडेंटिफिकेशन एंड इंटरवेंशन, प्रारंभिक पहचान और हस्तक्षेप। Samenow का कहना है कि आपराधिक सोच के प्रारंभिक संकेतों की पहचान करना और हस्तक्षेप करना अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि हम किशोरावस्था या प्रारंभिक जीवन में ही संकेतों को पहचान सकें और उन्हें सही दिशा में मार्गदर्शन दे सकें तो आपराधिक व्यवहार को बढ़ने से रोका जा सकता है। Strategies for preventing criminal behaviour, आपराधिक व्यवहार को रोकने की रणनीतियां। एजुकेशनल प्रोग्राम्स, शैक्षिक कार्यक्रम। Samenow के अनुसार शिक्षा और जागरूकता कार्यक्रम अत्यधिक प्रभावी हो सकते हैं। ये कार्यक्रम अपराध की धारणा, नैतिकता और सामाजिक जिम्मेदारी के महत्व पर प्रकाश डालते हैं। स्कूलों और समुदायों में शैक्षिक कार्यक्रमों को लागू करके युवाओं को सही दिशा में मार्गदर्शन किया जा सकता है। परिवार और पालन पोषण में हस्तक्षेप। परिवार की भूमिका को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। Samenow यह मानते हैं कि सही पालन पोषण और पारिवारिक समर्थन से आपराधिक सोच और व्यवहार को रोका जा सकता है। माता-पिता को अपराधी सोच के संकेतों की पहचान करने और बच्चों को उचित नैतिक और सामाजिक मूल्यों के साथ प्रशिक्षित करने की आवश्यकता होती है। समुदाय के कार्यक्रम और समर्थन। सामुदायिक कार्यक्रम जैसे कि खेलकूद, सांस्कृतिक गतिविधियां और सामुदायिक सेवा युवाओं को व्यस्त रखते हैं और सकारात्मक दिशा में प्रोत्साहित करते हैं। Samenow का कहना है कि ये समुदाय के भीतर सामाजिक समर्थन और संरचना प्रदान करता है, जो अपराध की संभावना को कम करता है। मार्गदर्शन और सकारात्मक आदर्श। सामेनो ये मानते हैं कि युवाओं के लिए सकारात्मक आदर्श और मार्गदर्शक अत्यधिक महत्वपूर्ण होते हैं। वे युवाओं को प्रेरित करने के लिए सकारात्मक रोल मॉडल्स की उपस्थिति को महत्वपूर्ण मानते हैं, जो उन्हें सही रास्ते पर बनाए रखने में मदद कर सकते हैं। एड्रेसिंग सोशियो इकोनॉमिक फैक्टर्स, सामाजिक आर्थिक कारकों का समाधान। इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज, आर्थिक अवसर। सामेनो का कहना है कि आर्थिक असमानता और अवसर की कमी आपराधिक व्यवहार को बढ़ावा देती है। गरीब और वंचित वर्ग के लोगों के पास वैकल्पिक रास्ते नहीं होते, जिससे वे आपराधिक गतिविधियों की ओर झुक सकते हैं। आर्थिक अवसर प्रदान करने से हम अपराध की संभावना को कम कर सकते हैं। सामाजिक समर्थन प्रणाली। सामाजिक समर्थन प्रणाली जैसे कि स्वास्थ्य देखभाल, मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं और रोजगार प्रशिक्षण अपराध की रोकथाम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। सामनाओं का तर्क है कि ये सिस्टम लोगों को अपराध की ओर ले जाने वाले जोखिमों से बचाते हैं और उन्हें एक सकारात्मक जीवन की ओर मार्गदर्शन करते हैं। चैलेंजेस इन प्रिवेंशन, रोकथाम में चुनौतियां। कम्प्लेक्सिटी ऑफ criminal Mind, अपराधी मन की जटिलता। समेनो के अनुसार आपराधिक मन की जटिलता और विभिन्न कारक अपराध की रोकथाम को चुनौतीपूर्ण बनाते हैं। एक ही उपाय सभी पर लागू नहीं होता और विभिन्न व्यक्तियों और समुदायों के लिए विभिन्न रणनीतियां आवश्यक होती हैं। रोकथाम कार्यक्रमों का विरोध। कई बार अपराधी और समाज के कुछ वर्ग रोकथाम कार्यक्रमों का विरोध करते हैं या उनमें पूरी तरह से शामिल नहीं होते। सैमनाओ यह मानते हैं कि रोकथाम के प्रयासों को समाज में व्यापक समर्थन और सहयोग की आवश्यकता होती है। Effective implementation of prevention programs, रोकथाम कार्यक्रमों का प्रभावी कार्यान्वयन। कोलैबोरेशन विद वेरियस सेक्टर्स, विभिन्न क्षेत्रों के साथ सहयोग। सैमनाओ ये सुझाव देते हैं कि प्रभावी रोकथाम के लिए विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल, न्याय व्यवस्था और समुदायों के बीच सहयोग होना चाहिए। सभी पक्षों को मिलकर काम करना चाहिए ताकि व्यापक और प्रभावी रोकथाम रणनीतियां लागू की जा सकें। नियमित निगरानी और मूल्यांकन। किसी भी रोकथाम कार्यक्रम की सफलता के लिए उसकी नियमित निगरानी और मूल्यांकन आवश्यक है। सेमनाओ का कहना है कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि कार्यक्रम प्रभावी हैं, उन्हें लगातार ट्रैक करना और आवश्यक समायोजन करना चाहिए। एडेप्टेशन टू इमर्जिंग ट्रेंड्स, उभरते रुझानों के प्रति अनुकूलन। समाज में उभरते रुझानों और परिवर्तनों को ध्यान में रखते हुए रोकथाम रणनीतियों को अद्यतित और अनुकूलित करना चाहिए। सेमनो का कहना है कि जब समाज में नए अपराध और समस्याएं उभरती हैं तो रोकथाम के उपायों को भी बदलना और सुधारना चाहिए। कंक्लूजन। अध्याय पंद्रह का निष्कर्ष ये है कि आपराधिक व्यवहार की रोकथाम केवल एक संगठन या कार्यक्रम का काम नहीं है, बल्कि यह एक समग्र प्रयास है जिसमें समाज के सभी हिस्सों को शामिल किया जाना चाहिए। Samenow के अनुसार रोकथाम के लिए हमें अपराधियों की सोच को समझना, विभिन्न रोकथाम रणनीतियों को लागू करना और सामाजिक आर्थिक कारकों को संबोधित करना आवश्यक है। रोकथाम के उपायों को प्रभावी ढंग से लागू करके हम भविष्य में अपराध की संभावनाओं को कम कर सकते हैं और एक सुरक्षित और स्वस्थ समाज की दिशा में कदम बढ़ा सकते हैं। Samenow का तर्क है कि केवल ऐसे ही व्यापक और एकीकृत दृष्टिकोण से हम वास्तविक और स्थायी परिवर्तन ला सकते हैं। अध्याय 16 में Stanton Samenow भविष्य में आपराधिक न्याय प्रणाली criminal जस्टिस सिस्टम के संभावित परिवर्तनों और सुधारों पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इस अध्याय में Samenow यह चर्चा करते हैं कि कैसे वर्तमान प्रणाली की कमजोरियों को संबोधित किया जा सकता है और कैसे एक अधिक प्रभावी और न्यायपूर्ण प्रणाली विकसित की जा सकती है। Samenow का लक्ष्य यह है कि वह संभावित समाधान और सुधारों को प्रस्तुत करे जो भविष्य में आपराधिक न्याय प्रणाली को बेहतर बना सकें। वर्तमान आपराधिक न्याय प्रणाली की सीमाएं, सजा पर अत्यधिक निर्भरता। Samenow का कहना है कि वर्तमान प्रणाली अक्सर सजा पर अत्यधिक निर्भर होती है और सुधारात्मक उपायों पर ध्यान नहीं देती। यह दृष्टिकोण अपराधियों के सोच और व्यवहार में स्थायी परिवर्तन लाने में असमर्थ रहता है। अपराधियों की पुनर्वास रिहैबिलिटेशन पर कम ध्यान दिया जाता है, जिससे उनका अपराध मुक्त जीवन जीना मुश्किल हो जाता है। Samenow यह मानते हैं कि यदि पुनर्वास पर अधिक ध्यान दिया जाए तो अपराधियों के पुनरावृत्ति की संभावना कम हो सकती है। इनएडिक्वेट सपोर्ट फॉर विक्टिम्स, पीड़ितों के लिए अपर्याप्त समर्थन। पीड़ितों को अपराध के बाद पर्याप्त समर्थन और सहायता नहीं मिलती। Samenow का कहना है कि पीड़ितों की जरूरतों को प्राथमिकता देना और उन्हें उचित सहायता प्रदान करना जरूरी है। इनइक्वालिटी एंड बायस, असमानता और पूर्वाग्रह। न्याय प्रणाली में असमानता और पूर्वाग्रह एक बड़ी समस्या है। Samenow का कहना है कि गरीबों और अल्पसंख्यक समूहों के खिलाफ पूर्वाग्रह के कारण उन्हें न्याय प्राप्त करने में कठिनाई होती है। प्रपोज्ड रिफॉर्म्स एंड इनोवेशंस, प्रस्तावित सुधार और नवाचार। Focus on rehabilitation and reintegration, पुनर्वास और पुनः एकीकरण पर ध्यान। Samenow का सुझाव है कि न्याय प्रणाली को पुनर्वास और अपराधियों के समाज में पुनः एकीकरण पर अधिक ध्यान देना चाहिए। इसे सुधारात्मक दृष्टिकोण करेक्टिव अप्रोच के रूप में देखा जाना चाहिए, न कि केवल दंडात्मक दृष्टिकोण के रूप में। रेस्टोरेटिव जस्टिस प्रोग्राम्स, पुनर्स्थापना न्याय कार्यक्रम। Samenow के अनुसार पुनर्स्थापना न्याय रेस्टोरेटिव जस्टिस कार्यक्रमों को अपनाना चाहिए जो अपराधियों को पीड़ितों के साथ तो सीधे संवाद और मुआवजा देने का अवसर प्रदान करते हैं। यह प्रणाली अपराधियों को उनके कार्यों के प्रभावों को समझने और सुधारात्मक कदम उठाने में मदद करती है। एनहांस्ड सपोर्ट फॉर विक्टिम्स, पीड़ितों के लिए बेहतर समर्थन। पीड़ितों को सशक्त और समर्थ बनाना आवश्यक है। सेमनौ का कहना है कि पीड़ितों के लिए बेहतर मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं, कानूनी सहायता और सामाजिक समर्थन प्रदान करना चाहिए। Technology and data driven approaches, प्रौद्योगिकी और डेटा संचालित दृष्टिकोण। सेमेनौ सुझाव देते हैं कि प्रौद्योगिकी और डेटा संचालित दृष्टिकोण, डेटा ड्रिवन अप्रोचेस को अपनाना चाहिए। इससे अपराध की प्रवृत्तियों का विश्लेषण और प्रभावी हस्तक्षेप, इंटरवेंशंस को लागू करने में मदद मिल सकती है। Addressing systemic bias and inequality, संवैधानिक पूर्वाग्रह और असमानता को संबोधित करना। न्याय प्रणाली में पूर्वाग्रह और असमानता को समाप्त करने के लिए सेमेनौ का कहना है कि व्यापक सुधार की आवश्यकता है। न्यायाधीशों और कानून प्रवर्तन अधिकारियों के लिए प्रशिक्षण और जागरूकता कार्यक्रमों को लागू किया जाना चाहिए। चैलेंजेस टू इम्प्लीमेंटिंग रिफॉर्म्स, सुधारों को लागू करने में चुनौतियां। रेजिस्टेंस टू चेंज, परिवर्तन का विरोध। बदलाव की दिशा में एक बड़ी चुनौती ये है कि न्याय प्रणाली में बदलाव के लिए भारी विरोध हो सकता है। पुरानी परंपराओं और प्रक्रियाओं को बदलना मुश्किल हो सकता है, विशेषकर जब लोग वर्तमान प्रणाली में सहज होते हैं। फंडिंग एंड रिसोर्सेज, वित्त पोषण और संसाधन। नए सुधारों और कार्यक्रमों को लागू करने के लिए पर्याप्त वित्त पोषण और संसाधन आवश्यक होते हैं। सेमनौ का कहना है कि कई बार बजट की कमी और संसाधनों की कमी इस दिशा में बाधा बन सकती है। पॉलिटिकल एंड सोशल फैक्टर्स, राजनीतिक और सामाजिक कारक। राजनीतिक और सामाजिक कारक भी सुधारों को प्रभावित कर सकते हैं। राजनीतिक लाभ और सामाजिक दृष्टिकोण बदलाव की दिशा में रुकावट डाल सकते हैं। इंटीग्रेशन ऑफ न्यू अप्रोचेस, नई दृष्टिकोणों का एकीकरण। नए दृष्टिकोणों को मौजूदा प्रणाली में एकीकृत करना एक चुनौती हो सकता है। यह सुनिश्चित करना कि नए सुधारों को प्रभावी ढंग से लागू किया जाए एक जटिल प्रक्रिया हो सकती है। अपराध न्याय के भविष्य की दिशा, समग्र दृष्टिकोण। सेमेनौ का तर्क है कि भविष्य की आपराधिक न्याय प्रणाली को समग्र दृष्टिकोण अपनाना चाहिए, जिसमें पुनर्वास, पीड़ितों का समर्थन और अपराध की रोकथाम के विभिन्न पहलुओं को शामिल किया जाए। कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, समुदाय की भागीदारी। सामुदायिक भागीदारी को बढ़ावा देना और स्थानीय समुदायों को न्याय प्रक्रिया में शामिल करना आवश्यक है। सेमेनौ का कहना है कि समुदाय की भागीदारी से सुधार की दिशा में सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। शैक्षिक पहलुओं के पहलुओं। भविष्य में न्याय प्रणाली को शिक्षात्मक पहल और प्रशिक्षण पर जोर देना चाहिए ताकि सभी संबंधित पक्षों को अपराध और न्याय की प्रक्रिया की बेहतर समझ हो। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग। अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और अनुभवों को साझा करना भी महत्वपूर्ण हो सकता है। विभिन्न देशों के अनुभव और सुधारों का अध्ययन करके वैश्विक दृष्टिकोण से न्याय प्रणाली को बेहतर बनाया जा सकता है। कंक्लूजन। अध्याय 16 का निष्कर्ष यह है कि आपराधिक न्याय प्रणाली के भविष्य में व्यापक सुधार और नवाचार की आवश्यकता है। सैमनो का कहना है कि एक प्रभावी और न्यायपूर्ण प्रणाली बनाने के लिए हमें सुधारात्मक दृष्टिकोण, पीड़ितों के समर्थन और तकनीकी नवाचार को अपनाना चाहिए। भविष्य की न्याय प्रणाली को एक समग्र और समर्पित दृष्टिकोण के साथ विकसित करना चाहिए, जो सभी पक्षों के हितों को ध्यान में रखे और एक न्यायपूर्ण समाज की दिशा में कदम बढ़ाए। सैमनो का सुझाव है कि यदि हम इन सुधारों को सही ढंग से लागू करें तो हम एक ऐसा आपराधिक न्याय प्रणाली बना सकते हैं जो अधिक प्रभावी, न्यायपूर्ण और समाज के सभी वर्गों के लिए सहायक हो। The role of society, chapter 17, the role of society in crime prevention, introduction to the role of society in crime prevention. अध्याय 17 में Stanton Samenow समाज की भूमिका पर ध्यान केंद्रित करते हैं, जो आपराधिक व्यवहार की रोकथाम में महत्वपूर्ण होती है। सैमनो के अनुसार समाज केवल कानून लागू करने और न्याय प्रदान करने का काम नहीं करता, बल्कि अपराधियों की सोच और व्यवहार को प्रभावित करने में भी इसकी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। इस अध्याय में सैमनो यह बताते हैं कि समाज कैसे अपराध की रोकथाम में योगदान दे सकता है और इसे प्रभावी बनाने के लिए क्या उपाय किए जा सकते हैं। Understanding society's impact on crime, समाज का अपराध पर प्रभाव। सोशल नॉर्म्स एंड वैल्यूज, सामाजिक मानदंड और मूल्य। समेनाओ का कहना है कि समाज के मानदंड और मूल्य आपराधिक व्यवहार को प्रभावित कर सकते हैं। जब समाज नैतिकता, ईमानदारी और सकारात्मक व्यवहार को महत्व देता है तो यही अपराध की संभावना को कम कर सकता है। सकारात्मक सामाजिक मानदंड और मूल्य युवाओं को सही दिशा में मार्गदर्शन करते हैं और अपराधी सोच को रोकने में मदद करते हैं। कम्युनिटी एंगेजमेंट, समुदाय की भागीदारी। समुदाय की सक्रिय भागीदारी अपराध की रोकथाम में महत्वपूर्ण होती है। सैमनो का कहना है कि जब समुदाय एकजुट होकर काम करता है तो यह अपराध की रोकथाम और सुरक्षित वातावरण बनाने में सहायक होता है। सामुदायिक कार्यक्रम, घटनाएं और पहल समाज में सुरक्षा की भावना को बढ़ावा देती हैं। शिक्षा और जागरूकता। शिक्षा और जागरूकता समाज की भूमिका को महत्वपूर्ण बनाती है। समेनाओ का कहना है कि जब समाज शिक्षा के माध्यम से अपराध की प्रवृत्तियों और प्रभावकारी का सास प्रभावों के बारे में जागरूकता फैलाता है तो यह युवाओं को सही दिशा में मार्गदर्शन करता है और आपराधिक व्यवहार की संभावना को कम करता है। Strategies for society to prevent crime, अपराध की रोकथाम के लिए समाज की रणनीतियां। बिल्डिंग स्ट्रॉन्ग कम्युनिटीज, मजबूत समुदायों का निर्माण। समेनाओ के अनुसार मजबूत और एकजुट समुदाय अपराध की रोकथाम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। समुदायों को आपसी सहयोग और समर्थन बढ़ाने के लिए प्रयास करना चाहिए, जैसे कि सामुदायिक इवेंट्स, सुरक्षा समितियां और स्थानीय नेतृत्व की पहल। जब लोग एक दूसरे की मदद करते हैं और एकजुट रहते हैं तो अपराध की संभावना कम होती है। सकारात्मक आदर्शों को बढ़ावा देना। सकारात्मक आदर्श और रोल मॉडल्स युवाओं पर अच्छा प्रभाव डाल सकते हैं। सैमनो का कहना है कि समाज को प्रेरणादायक और सकारात्मक रोल मॉडल्स को प्रस्तुत करना चाहिए जो युवाओं को सही मार्ग पर चलने के लिए प्रेरित करें। फॉस्टरिंग यूथ एंगेजमेंट, युवाओं की भागीदारी को बढ़ावा देना। युवाओं की भागीदारी को बढ़ावा देना भी अपराध की रोकथाम में सहायक हो सकता है। Samenow का कहना है कि जब युवाओं को सकारात्मक गतिविधियों, खेलकूद और सामुदायिक सेवाओं में शामिल किया जाता है तो यह उन्हें पर एक सकारात्मक दिशा में मार्गदर्शन करता है और अपराध की संभावना को कम करता है। प्रोवाइडिंग सपोर्ट सिस्टम्स, समर्थन प्रणालियां प्रदान करना। समाज को उन लोगों के लिए समर्थन प्रणालियां प्रदान करनी चाहिए जो संकट में हैं या जिन्होंने गलत रास्ते पर कदम रखा है। Samenow का कहना है कि मानसिक स्वास्थ्य सेवाएं, काउंसलिंग और अन्य सहायता कार्यक्रम उन व्यक्तियों को सही दिशा में मार्गदर्शन कर सकते हैं और अपराध की संभावना को कम कर सकते हैं। Role of media and technology, media और प्रौद्योगिकी की भूमिका। मीडिया का प्रभाव। Samenow का कहना है कि मीडिया का अपराध और समाज पर गहरा प्रभाव होता है। मीडिया को जिम्मेदार और संवेदनशील तरीके से अपराध और उसके परिणामों को प्रस्तुत करना चाहिए। मीडिया की भूमिका है कि वह समाज को जागरूक करे और सकारात्मक संदेश फैलाए। Using technology for crime prevention, अपराध की रोकथाम के लिए प्रौद्योगिकी का उपयोग। प्रौद्योगिकी अपराध की रोकथाम में सहायक हो सकती है। Samenow का सुझाव है कि स्मार्ट कैमरा, डेटा एनालिटिक्स और अन्य तकनीकी उपकरणों का उपयोग अपराध की पहचान और रोकथाम के लिए किया जाना चाहिए। प्रौद्योगिकी समाज को अधिक सुरक्षित बनाने और अपराध की संभावनाओं को कम करने में मदद कर सकती है। चैलेंजेस एंड बैरियर्स, चुनौतियां और बाधाएं। रेजिस्टेंस टू चेंज, परिवर्तन का विरोध। समाज में परिवर्तन लाना चुनौतीपूर्ण हो सकता है, खासकर जब लोग पुरानी आदतों और दृष्टिकोणों के साथ सहज होते हैं। Samenow का कहना है कि समाज में सकारात्मक बदलाव लाने के लिए लोगों को प्रेरित और तैयार करना आवश्यक होता है। फंडिंग एंड रिसोर्सेज, वित्त पोषण और संसाधन। कई बार सामाजिक पहलों और कार्यक्रमों के लिए पर्याप्त वित्त पोषण और संसाधनों की कमी होती है। Samenow का सुझाव है कि वित्तीय और संसाधन संबंधी बाधाओं को दूर करने के लिए प्रभावी योजनाएं और सरकारी समर्थन आवश्यक हैं। सांस्कृतिक और सामाजिक अंतर। समाज में विभिन्न सांस्कृतिक और सामाजिक दृष्टिकोण हो सकते हैं जो अपराध की रोकथाम में बाधा डाल सकते हैं। Samenow का कहना है कि समाज को इन विभिन्न दृष्टिकोणों को समझना और एक समावेशी दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। Future directions for societal involvement, सामाजिक भागीदारी की भविष्य की दिशा। कम्युनिटी बेस्ड इनिशिएटिव्स, समुदाय आधारित पहलों। Samenow का सुझाव है कि भविष्य में समाज को समुदाय आधारित पहलों को बढ़ावा देना चाहिए। यह पहल समाज में सुरक्षा और सहयोग की भावना को बढ़ावा देने में सहायक हो सकती है। सामाजिक नेटवर्क को मजबूत करना। सामाजिक नेटवर्क को मजबूत करना अपराध की रोकथाम में सहायक हो सकता है। Samenow का कहना है कि परिवार, मित्र और सामुदायिक नेटवर्क को मजबूत करके अपराध की संभावना को कम किया जा सकता है। कोलैबोरेटिव एफर्ट्स, सहयोगात्मक प्रयास। समाज, सरकारी एजेंसियां और निजी क्षेत्र के बीच सहयोगात्मक प्रयास अपराध की रोकथाम में महत्वपूर्ण हो सकते हैं। Samenow का कहना है कि सभी संबंधित पक्षों को मिलकर काम करना चाहिए ताकि प्रभावी और समावेशी समाधान तैयार किए जा सकें। कंक्लूजन। अध्याय सत्रह का निष्कर्ष यह है कि समाज की भूमिका अपराध की रोकथाम में अत्यधिक महत्वपूर्ण होती है। Samenow का कहना है कि समाज को केवल कानून और न्याय प्रणाली पर निर्भर नहीं रहना चाहिए, बल्कि उसे अपराध की रोकथाम में सक्रिय भूमिका निभानी चाहिए। समाज का एकजुट और सहयोगात्मक दृष्टिकोण अपराध की संभावना को कम कर सकता है और एक सुरक्षित और सकारात्मक वातावरण बनाने में सहायक हो सकता है। Samenow के अनुसार समाज को शिक्षा, सकारात्मक आदर्श और समर्थन प्रणालियों के माध्यम से अपराध की रोकथाम के प्रयासों को प्रभावी बनाना चाहिए। अध्याय अठारह, सड़क सुधार के लिए अपराधी के लिए परिवर्तन संभव है। इंट्रोडक्शन टू रिहैबिलिटेशन, पुनर्वास की ओर यात्रा। अध्याय अठारह में Stanton Samenow पुनर्वास रिहैबिलिटेशन के जटिल और बहुआयामी मुद्दे पर ध्यान केंद्रित करते हैं। इस अध्याय में वे यह समझने की कोशिश करते हैं कि क्या अपराधी वास्तव में बदल सकते हैं और अगर हाँ, तो यह परिवर्तन कैसे संभव है। Samenow बताते हैं कि पारंपरिक पुनर्वास कार्यक्रमों ने अक्सर असफलता क्यों पाई है और इस दिशा में सफल होने के लिए क्या आवश्यक है। Key points discussed in chapter 18, understanding the mindset of change, परिवर्तन की मानसिकता को समझना। Samenow का तर्क है कि अधिकांश अपराधियों को उनके जीवन में बदलाव की आवश्यकता के बारे में गहराई से सोचने की जरूरत होती है। वे इस बात पर जोर देते हैं कि परिवर्तन की इच्छा किसी बाहरी दबाव या सजा के डर से नहीं, बल्कि अपराधी के आंतरिक मूल्य और सोच में बदलाव से होनी चाहिए। अपराधियों को खुद को ईमानदारी से देखना और यह स्वीकार करना होगा कि उनकी सोच ही उनके आपराधिक व्यवहार का कारण है। चुनौतियां पुनर्वास की इनकार और प्रतिरोध। अपराधियों का इनकार, डेनियल और सुधार के प्रति प्रतिरोध एक बड़ी बाधा होती है। वे अपनी गलतियों और आपराधिक सो, सोच को नकारते रहते हैं। Samenow बताते हैं कि जब तक अपराधी अपनी जिम्मेदारी स्वीकार नहीं करते और अपने भीतर झांक कर अपने विचारों की गहराई को नहीं समझते, तब तक किसी भी प्रकार का पुनर्वास संभव नहीं है। सुपरफिशियल कंप्लायंस, सतही अनुपालन। अक्सर अपराधी पुनर्वास कार्यक्रमों का सतही रूप से पालन करते हैं, जैसे केवल नियमों का पालन करना या सुधार अधिकारियों को संतुष्ट करना, लेकिन ये सतही प्रयास उनके सोच और व्यवहार में वास्तविक परिवर्तन नहीं लाते हैं। Key elements of effective rehabilitation, प्रभावी पुनर्वास के महत्वपूर्ण तत्व। अकाउंटेबिलिटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी, जवाबदेही और जिम्मेदारी। Samenow का मानना है कि पुनर्वास के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहलू ये है कि अपराधी अपने कार्यों की जिम्मेदारी लें। उन्हें यह समझना होगा कि उनके फैसले और क्रियाएं उनके खुद के हैं और इसके परिणामों के लिए वे खुद जिम्मेदार हैं। कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग, संज्ञानात्मक पुनर्निर्माण। अपराधियों को अपनी सोच को पुनर्निर्माण करना चाहिए। सामनो कहते हैं कि पुनर्वास का उद्देश्य अपराधियों की सोच में गहरी और दीर्घकालिक बदलाव लाना है, जिससे वे अपनी पुरानी आपराधिक आदतों को त्याग सकें। लगातार आत्मनिरीक्षण। पुनर्वास के दौरान अपराधियों को नियमित रूप से आत्मनिरीक्षण करने की आवश्यकता होती है। उन्हें अपने विचारों, भावनाओं और कार्यों का ईमानदारी से आकलन करना चाहिए। Role of therapy and counselling, therapy और काउंसलिंग की भूमिका। Cognitive behavioural therapy CBT, Samenow के अनुसार सीबीटी अपराधियों की सोच के नकारात्मक पैटर्न को बदलने में मदद कर सकती है। यह उन्हें सिखाती है कि कैसे वे अपनी विचार प्रक्रियाओं को पहचान सकते हैं और उन्हें सकारात्मक दिशाओं में बदल सकते हैं। Group therapy and support groups, समूह चिकित्सा और समर्थन समूह। समूह चिकित्सा और समर्थन समूह अपराधियों को एक दूसरे से सीखने और एक सुरक्षित वातावरण में अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का अवसर प्रदान करते हैं। यह पारस्परिक समर्थन और सशक्तिकरण की भावना को बढ़ावा देता है। सोसाइटीज रोल इन रिहैबिलिटेशन, पुनर्वास में समाज की भूमिका। Samenow बताते हैं कि समाज की भागीदारी भी अपराधियों के पुनर्वास में महत्वपूर्ण होती है। अपराधियों को मुख्यधारा में शामिल करने के लिए समाज को उनके पुनर्वास के प्रयासों का समर्थन करना चाहिए। एम्प्लॉयमेंट एंड स्किल डेवलपमेंट, रोजगार और कौशल विकास। रोजगार के अवसरों और कौशल विकास के कार्यक्रमों का संचालन अपराधियों को सकारात्मक जीवन में लौटने में मदद कर सकता है। समाज को उन्हें एक नया जीवन शुरू करने का मौका देना चाहिए। Why traditional rehabilitation often fails, पारंपरिक पुनर्वास क्यों विफल रहता है? लैक ऑफ इंडिविजुअल फोकस, व्यक्तिगत ध्यान की कमी। पारंपरिक पुनर्वास कार्यक्रम एक सामान्य दृष्टिकोण अपनाते हैं जो सभी अपराधियों के लिए समान रूप से काम नहीं करता। Samenow का मानना है कि प्रत्येक अपराधी की सोच और व्यवहार अलग-अलग होते हैं और उन्हें समझने और उनके अनुसार पुनर्वास कार्यक्रम बनाने की आवश्यकता होती है। इनएडिक्वेट फॉलोअप, अपर्याप्त अनुवर्ती। पुनर्वास के बाद अपराधियों पर नियमित निगरानी और समर्थन की कमी भी विफलता का कारण हो सकती है। अपराधियों को बार-बार अपने पुराने आपराधिक नेटवर्क और आदतों में लौटने की संभावना होती है, खासकर अगर उनके पास एक मजबूत समर्थन प्रणाली नहीं होती। Under estimating criminal thinking patterns, अपराधी सोच पैटर्न का कम आंकलन। पारंपरिक पुनर्वास अक्सर अपराधी सोच के पैटर्न को कम आंकते हैं। Samenow का कहना है कि जब तक हम आपराधिक सोच की गहराई को नहीं समझते और उनका विश्लेषण नहीं करते, तब तक हम प्रभावी पुनर्वास की उम्मीद नहीं कर सकते। स्ट्रैटेजीज फॉर सक्सेसफुल रिहैबिलिटेशन, सफल पुनर्वास के लिए रणनीतियां। व्यक्तिगत पुनर्वास योजनाएं। Samenow का सुझाव है कि पुनर्वास योजनाओं को व्यक्तिगत अपराधी की सोच और व्यवहार के अनुरूप बनाया जाना चाहिए। यह सुनिश्चित करता है कि अपराधियों को उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं के अनुसार मार्गदर्शन और समर्थन मिलता है। ऑनगोइंग सपोर्ट एंड मेंटोरशिप, लगातार समर्थन और मार्गदर्शन। अपराधियों को पुनर्वास के बाद भी समर्थन और मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। सामेनो का कहना है कि एक मजबूत सामाजिक समर्थन प्रणाली जो उन्हें अपराध की ओर लौटने से रोकती है, पुनर्वास की सफलता के लिए महत्वपूर्ण है। एनकरेजिंग पॉजिटिव रिलेशनशिप्स, सकारात्मक संबंधों को प्रोत्साहित करना, सकारात्मक संबंध और समुदाय के साथ जुड़ा अपराधियों को सही दिशा में बनाए रख सकता है। सामनाओं का सुझाव है कि अपराधियों को उन लोगों के साथ जुड़ने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए जो उनके जीवन को सकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकते हैं। कंक्लूजन, अध्याय 18 में Stanton Samenow यह बताते हैं कि अपराधियों के लिए वास्तविक और दीर्घकालिक पुनर्वास केवल तभी संभव है जब वे अपनी सोच और व्यवहार में गहरी और वास्तविक परिवर्तन के लिए तैयार हों। पारंपरिक पुनर्वास कार्यक्रमों की विफलता के कारणों को उजागर करते हुए समेनो यह स्पष्ट करते हैं कि पुनर्वास को अपराधियों की व्यक्तिगत जरूरतों और सोच के अनुरूप बनाना चाहिए। समाज, थेरेपी और समर्थन प्रणालियों का सही मिश्रण अपराधियों को पुनर्वास की ओर ले जाने में सहायक हो सकता है। सैमेनो के अनुसार केवल बाहरी दबावों से नहीं, बल्कि आंतरिक बदलाव और जवाबदेही की भावना से ही अपराधियों में स्थायी परिवर्तन आ सकता है। अंत में सैमेनो यह संदेश देते हैं कि पुनर्वास की यात्रा एक जटिल लेकिन संभावनाओं से भरी प्रक्रिया है जो समाज और अपराधियों दोनों के सक्रिय प्रयासों पर निर्भर करती है। Chapter 19, the future of criminal rehabilitation, moving beyond the past. Introduction, परिचय। अध्याय 19 में Stanton Samenow अपराध पुनर्वास, criminal rehabilitation के भविष्य और आपराधिक सोच को समझने के नए तरीकों पर चर्चा करते हैं। पिछले अध्यायों में उन्होंने पारंपरिक पुनर्वास दृष्टिकोणों की सीमाओं और अपराधी मानसिकता के बारे में गहरी जानकारी दी थी। इस अंतिम अध्याय में सैमेनो हमें दिखाते हैं कि अपराधियों के पुनर्वास के लिए समाज, कानून प्रवर्तन और पुनर्वास कार्यक्रमों को कैसे उन्नत और आधुनिक दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। Key points discussed in chapter 19। मुख्य बिंदु, evolving understanding of criminal behaviour, अपराधी व्यवहार की बदलती समझ। समेनो का मानना है कि अपराधियों के मनोविज्ञान को समझने के लिए हमारी दृष्टिकोण में निरंतर विकास की आवश्यकता है। जैसे जैसे हमारे सामाजिक, सांस्कृतिक और तकनीकी परिदृश्य बदलते हैं, वैसे वैसे हमें आपराधिक व्यवहार के नए आयामों को समझने की कोशिश करनी चाहिए। इसमें साइबर अपराधों से लेकर संगठित अपराध के बदलते रूप तक के मुद्दे शामिल हैं। न्यूरोसाइंस एंड psychology, न्यूरोसाइंस और मनोविज्ञान की भूमिका। आधुनिक पुनर्वास के लिए न्यूरोसाइंस, न्यूरोसाइंस और मनोविज्ञान, साइकोलॉजी की गहन समझ को शामिल करना जरूरी है। सामनो बताते हैं कि मस्तिष्क के संरचनात्मक और कार्यात्मक पहलुओं का अध्ययन हमें यह समझने में मदद कर सकता है कि अपराधियों के विचार और व्यवहार कैसे बनते हैं। ब्रेन इमेजिंग टेक्निक्स, मस्तिष्क इमेजिंग तकनीकें जैसे एमआरआई, फंक्शनल एमआरआई और PET scan, positron emission tomography जैसे उपकरणों का उपयोग अपराधियों की मस्तिष्क संरचना और कार्यशीलता का अध्ययन करने के लिए किया जा सकता है, जिससे उनकी आक्रामकता, सहानुभूति की कमी और आवेगों को समझने में मदद मिल सकती है। टेक्नोलॉजी इन criminal rehabilitation, अपराध पुनर्वास में प्रौद्योगिकी, वर्चुअल रियलिटी थेरेपी। Samenow बताते हैं कि वीआर का उपयोग अपराधियों को नैतिक निर्णय लेने, सहानुभूति महसूस करने और अपने कार्यों के प्रभावों को समझने में मदद करने के लिए किया जा सकता है। ये इंटरैक्टिव प्लेटफॉर्म अपराधियों को सुरक्षित और नियंत्रित वातावरण में अपने व्यवहार का विश्लेषण करने का अवसर देते हैं। Artificial intelligence AI and predictive analytics, कृत्रिम बुद्धिमत्ता और भविष्यवाणी विश्लेषण। अपराधियों के पुनर्वास के लिए एआई आधारित सिस्टम का उपयोग किया जा सकता है जो उनके व्यवहार का विश्लेषण कर सकता है और सुधार के लिए अनुकूल कार्यक्रमों की सिफारिश कर सकता है। Shifting the paradigm from punishment to rehabilitation, सजा से पुनर्वास की ओर दृष्टिकोण में बदलाव। Samenow बताते हैं कि कानून प्रवर्तन और न्याय प्रणाली को सजा पर जोर देने की बजाय पुनर्वास पर अधिक ध्यान देना चाहिए। रेस्टोरेटिव जस्टिस, पुनर्स्थापनात्मक न्याय। इस दृष्टिकोण का उद्देश्य अपराधियों को उनके पीड़ितों के सामने लाकर उनके कार्यों की जिम्मेदारी लेने में मदद करना है। यह अपराधियों को उनके अपराध के प्रभाव को गहराई से समझने और उसे सुधारने का मौका देता है। व्यक्तिगत पुनर्वास कार्यक्रम। Samenow जोर देते हैं कि पुनर्वास कार्यक्रम एक ही सांचे में ढलने वाले नहीं होने चाहिए। प्रत्येक अपराधी की सोच और व्यवहार अलग अलग होते हैं। उन्हें एक से एक समर्थन, सलाह और मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है जो उनकी विशेष आवश्यकताओं और चुनौतियों के अनुसार डिजाइन किया गया हो। The role of education and employment in rehabilitation, पुनर्वास में शिक्षा और रोजगार की भूमिका। स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स, कौशल विकास कार्यक्रम। Samenow का सुझाव है कि अपराधियों के लिए शिक्षा और कौशल विकास कार्यक्रम शुरू किए जाने चाहिए। इससे उन्हें समाज में पुनः एकीकृत होने और आत्मनिर्भर बनने में मदद मिल सकती है। कम्युनिटी इन्वॉल्वमेंट, समुदाय की भागीदारी। समुदाय का समर्थन अपराधियों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। समाज को अपराधियों के पुनर्वास में सकारात्मक भूमिका निभानी चाहिए, जिससे उन्हें दोबारा अपराध की ओर लौटने से रोका जा सके। Breaking the cycle of recidivism, अपराध की पुनरावृत्ति के चक्र को तोड़ना। Samenow कहते हैं कि पुनरावृत्ति रेसिडिविज्म का चक्र तब टूट सकता है जब अपराधियों के पुनर्वास के प्रयास उनके भीतर गहरे परिवर्तन लाने पर केंद्रित हों। उन्हें पुराने आपराधिक पैटर्न से हटकर एक नई जीवन शैली को अपनाने के लिए प्रेरित किया जाना चाहिए। निरंतर समर्थन प्रणालियां, Samenow बताते हैं कि पुनर्वास का रास्ता लंबा होता है और इसे पूरा करने के लिए अपराधियों को निरंतर समर्थन की आवश्यकता होती है। सामाजिक सेवाओं, पारिवारिक समर्थन और पुनर्वास संगठनों का एक सम्मिलित प्रयास इस दिशा में मदद कर सकता है। Why it's crucial to look forward. आगे की ओर देखना क्यों महत्वपूर्ण है? Samenow का तर्क है कि जब हम पुनर्वास के भविष्य की ओर देखते हैं तो हमें पुराने दृष्टिकोणों से हटकर एक अधिक वैज्ञानिक, सहानुभूतिपूर्ण और समावेशी दृष्टिकोण अपनाना चाहिए। उनका मानना है कि आपराधिक व्यवहार को समझने और उसे बदलने का प्रयास एक सतत यात्रा है और इसे केवल कठोर दंड के बजाय विकास और समर्थन के माध्यम से ही सफल बनाया जा सकता है। समापन, कंक्लूजन। अध्याय 19 Samenow की पूरी किताब का सारांश प्रस्तुत करता है। अपराधियों के पुनर्वास में सफलता प्राप्त करने के लिए एक व्यापक, वैज्ञानिक और इंसानियत से परिपूर्ण दृष्टिकोण की आवश्यकता है। पुनर्वास का भविष्य इस बात पर निर्भर करता है कि हम अपराधियों को कैसे समझते हैं और उन्हें कैसे समाज के लिए सकारात्मक योगदानकर्ता बनने के लिए प्रेरित करते हैं। Samenow का अंतिम संदेश यह है कि आपराधिक पुनर्वास का भविष्य केवल तकनीकी उन्नति में नहीं है, बल्कि उन दृष्टिकोणों में है जो अपराधियों को असली बदलाव की ओर ले जाते हैं, जिससे वे अपने जीवन को और समाज को बेहतर बना सकें।